नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग बात कर रहे हैं इकोनॉमी के क्लासेस के बारे में, और आज हमारा जो इकोनॉमी का क्लास होगा वो योजना आयोग को लेकर के होगा, प्लानिंग कमीशन को लेकर के हम लोग बात करेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा कि योजना आयोग यानी कि प्लानिंग कमीशन हमारे देश से तो समाप्त हो चुका है, यानी कि इनके जगह पे NITI Aayog ने NITI Aayog ने जगह ले लिया है, ठीक है, ये बात आप जानते हैं। लेकिन एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें और एग्ज़ाम के दृष्टि से चीज़ों को देखें तो हम क्या पाते हैं कि प्लानिंग कमीशन से क्वेश्चन एग्ज़ाम में आ रहे हैं, आते रहे हैं, ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा। तो हम प्लानिंग कमीशन के उन चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे जो एग्ज़ाम में क्लिक करते हैं, जो एग्ज़ाम का क्वेश्चन होता है, हम उन बातों पे अभी ध्यान देंगे, उसको पढ़ेंगे। एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंटली बात करेंगे। एक, NITI Aayog के बारे में थोड़ा सा बात कर लेंगे, इनका क्या कहानी है, क्या ऑब्जेक्टिव है और किस तरीके से इनका पूरा फॉर्मेशन है, इसके बारे में भी थोड़ा सा बात करेंगे। लेकिन पहले योजना आयोग से बात करेंगे। इससे पहले वाले क्लास में हम लोगों ने नेशनल इनकम के बारे में बात किया था। आई होप वो क्लास आपको अच्छा लगा होगा और आपने एग्जाम के क्वेश्चंस ज़रूर लगाया होगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर उस क्लास को आप अच्छे तरीके से समझे और उस क्लास में आप अच्छे तरीके से अपना पूरा एकदम दिमाग लगा देना, तो हमेशा के लिए नेशनल इनकम और उसके जो फॉर्मूले हैं वो आपके दिमाग में, दिल में पैवस्त हो जाएगा, फिर वो कभी हटेगा नहीं। तो उस क्लास के जो समझाने वाला पार्ट है, जहाँ पे मैंने आपको खूब मेहनत करके चीज़ों को समझाने की कोशिश किया है, उसको आप देखिए अच्छे से, खूब अच्छे से देखिए और अपने मन में समाने की कोशिश कीजिए, और बहुत आसान तरीके से मैंने बताने की कोशिश किया। चलिए ठीक है, तो योजना आयोग शुरू करते हैं। देखिए, जब हम योजना आयोग की बात करते हैं इकोनॉमिक प्लानिंग का, तो हमारे देश में जो योजना आयोग यानी कि इकोनॉमी प्लानिंग की बात की गई, वो हमने रसिया से बोरो किया, यानी यूएसएसआर से बोरो किया। इसके पीछे की अगर कहानी को मैं आपको बताऊं, थोड़ा सा अगर मैं पीछे चलूं और इसके कहानी को बताऊं, तो कुछ इस तरीके से है कि ध्यान रखिएगा कि जो आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू जे एल एन, जो छोटे नेहरू हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू छोटे नेहरू, तो जवाहरलाल नेहरू जो है ना, वो समाजवादी थोड़ा सा किस्म के थे, क्योंकि वो रसिया वगैरह घूमे थे और भी चीज़ों में, तो कहीं ना कहीं समाजवाद की तरफ उनका आकर्षण था। और ये क्वेश्चन हायर एग्जामिनेशन में बन जाता है कि इनमें से कौन समाजवादी समाजवाद की तरफ किनका आकर्षण था, तो जवाहरलाल नेहरू का समाजवाद की तरफ आकर्षण था। और वो आकर्षण उनको यूएसए और यूएसएसआर के जो डेवलपमेंट मॉडल है उसके तरफ आकर्षित किया। और यूएसएसआर का डेवलपमेंट डेवलपिंग मॉडल जो था ना, यूएसएसआर का जो आज का रसिया है, वो क्या था, वो प्लानिंग ही था, ठीक है ना, प्लानिंग ही था। तो कहीं ना कहीं हमने भी इस तरीके से प्लानिंग करने की कोशिश की जिससे कि हमारा भी डेवलपमेंट हो। तो इकोनॉमिक प्लानिंग जो इंडिया में लिया गया, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होंगे। इकोनॉमिक प्लानिंग जो इंडिया में लिया गया वो यूएसएसआर या रसिया से लिया गया या उससे बोरो किया गया, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछे हैं, आगे भी पूछा जाएगा, ठीक है। ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। देखिए ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि आपको मैं बताता हूँ, जब फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हुआ था 1917 में, फर्स्ट वर्ल्ड वार 1914 में शुरू हुआ था और 1917 1917 में रूस की क्रांति हुई थी और रूस में गवर्नमेंट बदला था, जार वहां पे समाप्त हुआ था, उसके जगह पे नई सरकार आई थी और वो सरकार मजदूरों का था, वो सरकार किसानों का था, वो सरकार जो है ना वंचित वर्गों का था। तो सरकार जो है ना वहाँ पर इन जिसका सरकार बनेगा उसी उसी के लिए काम करेगा ना, तो वो सरकार उन्हीं वर्गों को ध्यान में रख करके चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना शुरू किया अपने देश में और धीरे धीरे आगे बढ़ना शुरू किया। और एक समय तक जब पूरी दुनिया मंदी के चपेट में था, 1929 में अमेरिका की महान मंदी जिसे डिप्रेशन कहा जाता है, तो जो यूएसएसआर था वो बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा था। तो कहीं ना कहीं उस मंदी में उस मंदी में लोगों का ध्यान इस तरफ आया कि ये भी एक मॉडल हो सकता है इकोनॉमी का। वो पहली बार ऐसा एक बहुत बड़ा आकर्षण था इकोनॉमी के मॉडल को लेकर के, और वो रसिया का जो मॉडल है वो फिर पूरे दुनिया में एकदम फेमस हो गया। किस लिए फेमस हुआ? क्योंकि जो पुराना मॉडल था जो कि कैपिटलिस्टिक मॉडल था यूएसए का या उसके फॉलोअर्स जो उसके मानने वाले थे उनका, वो कहीं ना कहीं 1929 में फेलियर दिखाई दे रहा था। लेकिन यहाँ पर वो अपने आ, क्या बोलते हैं सफलता की नई नई इबारतें नई नई इमारतें लिख रहे थे। तो यूएसएसआर भी एक अट्रैक्शन का और एक नए मॉडल की तरफ ध्यान दिया और वही मॉडल जो है ना यूएसएसआर को डेवलप भी किया, ये बात भी आप जानते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि आज यूएसएसआर जो आज रसिया बन गया है वो भी कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी की तरफ अग्रसर हो गया है, या दुनिया में बहुत सारे ऐसे कंट्री है जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन जिसमें एक मिश्रित इकोनॉमी जो एक नई तरीके के इकोनॉमी भी दिखा गया पूरे दुनिया में, वो अब कहीं ना कहीं चीज़ों को बड़े तेज़ी से इन्फ्लुएंस कर रहा है। कैसे, वो बात हमने आपको बताया था मिश्रित इकोनॉमी में कि क्या होता है। तो हमारे देश भी में भी रसिया के उस डेवलपमेंट मॉडल से प्रभावित थे और हमारे देश में भी इस तरीके के प्लानिंग को लाया गया। ठीक है, चलो अब हम आगे थोड़ा सा बढ़ेंगे। पहले भी कुछ प्लानिंग दिए गए थे तो उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं आगे एग्जाम के क्वेश्चन कुछ सॉल्व कर लूँ, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। एक एक होते हैं नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी, इसके भी जो चेयरपर्सन होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर भी हो, ही होते हैं, और योजना आयोग के भी चेयरपर्सन प्राइम मिनिस्टर होते हैं। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के भी चेयरपर्सन कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर ही होते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो जो एनडीसी जो है ना था वो फाइव ईयर प्लान को अप्रूव करती थी, और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है कि फाइव ईयर प्लान को अप्रूव कौन करती थी, तो NDC, national development council. Five year plan को कौन अप्रूव करती थी? एनडीसी, यानी कि final approval national development council, राष्ट्रीय विकास परिषद। यहाँ पे लिखा है मैंने, राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा किया जाता था। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार बना है, बहुत बार बना है। तो अगर बहुत बार बना है तो ध्यान रखिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जानते हैं मैं इसको पढ़ा इसलिए रहा हूं क्योंकि देखो ये मैं पढ़ा इसलिए रहा हूं क्योंकि यहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन रहे हैं। जिस दिन एग्जाम का क्वेश्चन बनना बंद हो गया ना, उस दिन ये पढ़ाना भी बंद हो जाएगा, ये बात याद रखिए। लेकिन चूंकि हाल फिलहाल में बिहार एसआई के एग्जामिनेशन का क्वेश्चन आप देख लीजिए, आपके इंटरनेट पर मिल जाएगा, वहां पे योजना आयोग से क्वेश्चन पूछा था सातवें सेवेंथ प्लानिंग कमीशन से, सॉरी सेवेंथ प्लान से, है ना, सातवीं जो पंचवर्षीय योजना है उससे। तो कहीं ना कहीं ये एग्जिस्ट कर रही है अभी भी जो एग्जामिनर है उसके जेहन में, तो इस वजह से ये चीजें आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। चलिए ठीक है, आगे। अब योजना आयोग की सेटअप कब हुआ, कब ये बना, तो 1950 में योजना आयोग सेटअप हुआ। 1950 में प्लानिंग कमीशन को सेटअप किया गया। और ये कोई संवैधानिक संस्था नहीं है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैंने क्या लिखा कि planning commission was an was an non constitutional, यानी कि गैर संवैधानिक, नॉन स्टेचुरी, गैर सांविधिक एंड एडवाइजरी, एक सलाहकारी संस्था है और ऑटोनोमस स्वायत्त संस्था है। कैसे है वो मैंने यहां पे लिखा है, हिंदी में भी लिखा हुआ है बेटा। एक गैर संवैधानिक, गैर सांविधिक, एक सलाहकारी, सलाहकार और स्वायत्त निकाय था। था किस लिए? क्योंकि वो था, है ना, अब तो नहीं है। तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन तीनों ही एग्जाम में, और एक तो खास करके बहुत बार पूछा है कि योजना आयोग क्या है, तो एक गैर संवैधानिक संस्था है, गैर संवैधानिक। या फिर आपसे क्वेश्चन पूछेगा इनमें से कौन सा संवैधानिक संस्था नहीं है, चार ऑप्शन बनाएगा और उस चार ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन क्या टिक करना होगा, योजना आयोग, क्योंकि योजना आयोग संवैधानिक संस्था नहीं था। उसी तरीके से योजना आयोग की जगह भी क्या आ गया, NITI Aayog. तो अब आप ऑप्शन में अगर NITI Aayog दे तो ध्यान रखिएगा नीति NITI Aayog भी संवैधानिक संस्था नहीं है, यानी कि संविधान में उसका कहीं कोई जिक्र नहीं है, उसके लिए कोई आर्टिकल नहीं है। ये बस एक रिजोल्यूशन कैबिनेट के प्रस्ताव के द्वारा बनाया गया सब आ, आ, क्या बोलते हैं आ, संस्था है, जो हमने यहाँ पे लिखा ना कि कैबिनेट रिजोल्यूशन, जो कैबिनेट का प्रस्ताव है उसके द्वारा बनाया गया ये संस्था है, ये गैर संवैधानिक है, याद रखिएगा, संवैधानिक नहीं है। चलिए ठीक है, ये बात हो गया। चेयरपर्सन कौन होते हैं? Prime minister. और यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये एक्स ऑफिशियो, मतलब क्या कि जो चेयरपर्सन होते हैं भारत के, जो कोई भी प्रधानमंत्री होंगे वो योजना आयोग के चेयरपर्सन हो जाएंगे, लेकिन पॉइंट है कि योजना आयोग तो अब है नहीं, तो अब NITI Aayog के चेयरपर्सन हो जाएंगे। यानी कि योजना आयोग से NITI Aayog को समझने की कोशिश कीजिए। अगर मैं सही तरीके से बात करूं ना तो मैं दिल्ली गया था, दिल्ली में था ही काफ़ी सालों तक मैं दिल्ली में रहा हूँ, मेरे जीवन का लगभग बारह तेरह साल दिल्ली में गुजरा है। पॉइंट यहाँ पर यह है कि जब जो योजना आयोग की संस्था है दिल्ली में, वहाँ पर जाते रहते, आर एम एल जब गए थे राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल, तो रास्ते में पड़ता है वो, ठीक है। तो वहाँ पे मैंने क्या देखा कि योजना आयोग एक तरफ योजना, दूसरी तरफ आयोग, दो बड़े बड़े गेट है लिखा हुआ था। तो उन्होंने क्या किया कि योजना के जो पट्टी है उसको हटा दिया और उसको एक वहाँ पे पेड़ है उसके नीचे रख दिया और उस जगह पे क्या रख दिया, नीति। तो कहने का मतलब है कि कुछ ज़्यादा किया नहीं है, सिर्फ योजना हटा करके नीति शब्द जोड़ दिया है। मेरी इस पूरी कहानी का मतलब मेरे को लगता है आपको समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा है तो समझाऊंगा किसी दिन, ठीक है। तो योजना आयोग के आलोक में आप NITI Aayog को समझने की कोशिश करें, ठीक है, योजना आयोग के आलोक में। चलिए ठीक है, तो हमने आपको क्या बताया कि योजना आयोग लिया कहां से गया है, तो रसिया से लिया गया। कब एस्टेब्लिशमेंट हुआ, 1950 में। क्या ये संवैधानिक संस्था है? बिल्कुल नहीं है। इसके चेयरपर्सन कौन होते हैं, तो एक्स ऑफिशियो यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर होंगे वो चेयरपर्सन बन जाएंगे। चूंकि अब तो ये संस्था है नहीं, तो इसके बारे में हम जो बात कर रहे हैं उसको आप वाज के तरह से समझिएगा, था, है ना, था, लेकिन हम बात कर रहे हैं थोड़ा सा प्रेजेंट में, चूंकि आप तक बातें अच्छे तरीके से समझे। तो ये योजना के बारे में हमने कुछ आपको बताया। अब आगे बढ़ते हैं कि योजना आयोग से चलो 1950 में बना, ठीक है, 1950 में योजना आयोग बना, लेकिन क्या 1950 में एकदम से योजना आयोग को बना लिया गया? नहीं। दरअसल हुआ क्या कि उससे पहले योजनाओं को लेकर के या अलग-अलग तरीके के जो स्ट्रेटेजी थी जो भारत के डेवलपमेंट को लेकर के, वो गवर्नमेंट को सजेशंस जा रहे थे कि भाई इस स्ट्रेटेजी पे भारत की इकोनॉमी को चलाइए, इस तरीके से भारत की इकोनॉमी को चलाइए, ये तरीका अपनाइए भारत की इकोनॉमी को चलाने में, ये प्लान अपनाइए। तो ये क्या एक तरीके का पूरा का पूरा सजेशंस भारत सरकार के पास आ रहे थे। लेकिन भारत सरकार जो कि उस समय जवाहरलाल नेहरू के प्रधानमंत्री का काल है, तो भारत सरकार ने जो देश के लिए बेहतर था उसको एक्सेप्ट किया, जो कि योजना आयोग था। और आप जानते हैं कि आज देश जिस मुकाम पे पहुंचा है उसमें योजना आयोग का बहुत बड़ा योगदान है। ये ये आपको मानना और हमको मानना पड़ेगा, या मानते हैं पड़ेगा, क्या मानते हैं, क्योंकि योजना आयोग ही 2012 तक हमारे लिए, सॉरी 2017 तक हमारे लिए काम करती रही है। उसके बाद फिर NITI Aayog तो 15 में बना, लेकिन काम करना तो योजना आयोग के बाद ही शुरू किया ना, जो 12वीं योजना थी उसके बाद 12 से 17, ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा है, तो ध्यान रखिएगा मेरी बात को। तो सजेशंस क्या क्या थे उसके बारे में अगर बात कर ले तो सबसे पहला सजेशन था विश्वेश्वरैया साहब का। विश्वेश्वरैया नाम सुना होगा, अगर आपने नाम सुना है विश्वेश्वरैया साहब का तो मैं आपको बता दूं कि ये एक सिविल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियर थे, सिविल, ठीक है, सिविल इंजीनियर थे विश्वेश्वरैया साहब और दीवान थे। अब आपको इसके बारे में एक दो पॉइंट हमें कुछ स्पेशल कमेंट में लिख देना है विश्वेश्वरैया साहब के बारे में। इनके नाम पे यूनिवर्सिटी भी है, इनके नाम पे बहुत सारी चीज़ें हैं, डैम है, ब्रिज है, बहुत सारे, तो थोड़ा सा मुझे बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो विश्वेश्वरैया साहब ने अपने किताब प्लान्ड इकोनॉमी ऑफ इंडिया में सबसे पहले प्लानिंग की बात की न, आ, आ, भारत के डेवलपमेंट के लिए। विश्वेश्वरैया साहब ने, ये 1934 की ही बात है, 1934 की बात है।
उसके बाद 1944 में, 1944 में मैं कुछ ही लिया हूँ, कुछ ही को लिया हूँ जो एग्जाम में पूछा भी गया है और जो इंपॉर्टेंट मुझे लगा, ठीक है। ये 1934 की कहानी चल रही है। उसके बाद 1944 में बॉम्बे प्लान आया, बॉम्बे प्लान। इस बॉम्बे प्लान जो है ना, ये सारे के सारे किसने दिए थे? तो ये सारे के सारे इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे ना, आठ उद्योगपति, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, है ना, आठ उद्योगपतियों के द्वारा दिया गया, आठ उद्योगपति, जिसमें टाटा, बिरला जैसे मतलब जो भी बड़े बड़े उस समय के उद्योगपति थे, सब के सब उस प्लान को बनाने में और उसको क्या बोलते हैं, सुझाव देने में थे, ठीक है। चलिए, लेकिन इसको भी नहीं माना क्योंकि उद्योगपतियों के हिसाब से अगर प्लानिंग बनाया जाएगा तो ये बात आप समझ लीजिए कि वो कहीं ना कहीं कितना भी अच्छा प्लान हो 75% तक वो कैपिटलिस्टिक झुकाव की तरफ होगा, और अगर एक बार कैपिटलिस्टिक झुकाव की तरफ हो गया तो फिर चीज़ें दिक्कत हो जाएंगी। और आपको पता है कि हमारे देश में गरीबी उस समय कितनी थी, आज कितनी है और उस समय कितना ज़्यादा थी। तो वैसे हालात में अगर कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी के हाथों में हर चीज़ चला जाता तो देश का डेवलपमेंट नहीं होता, बंटाधार हो जाता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आया पीपुल्स प्लान, है ना, पीपुल्स प्लान एम एन रॉय साहब ने दिया था 1945 में, एम एन रॉय साहब, ठीक है। ये वही है जो सीपीआई की स्थापना में योगदान दिए थे, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ठीक है। एम एन रॉय साहब पीपुल्स प्लान दिए थे, याद रखिएगा, पीपुल्स प्लान 1945 एम एन रॉय साहब, ठीक है। उसके बाद 1950 1950 में आज़ादी के बाद सर्वोदय प्लान दिया गया, जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा सर्वोदय प्लान दिया गया। उसी तरीके से गांधीयन प्लान भी दिया गया श्रीमन नारायण अग्रवाल के द्वारा, गांधीयन प्लान मैं अगर लिख दूं यहाँ पे, ठीक है, Gandhian Gandhian plan, Gandhian plan किसी के द्वारा दिया गया? श्रीमन नारायण अग्रवाल के द्वारा, ठीक है, श्रीमन नारायण अग्रवाल, है ना। तो इनके द्वारा क्या दिया गया? गांधीयन प्लान। तो ये सारे प्लान्स दिए गए, ठीक है, ये सारे के सारे क्या दिए गए? प्लान दिए गए। और इस प्लान को एक्सेप्ट नहीं किया गया इनको, क्योंकि आप जानते हैं कि योजना आयोग हमने पीछे पढ़ लिया कि 1950 में जो एक्सेप्ट किया उसी के हिसाब से हमारे देश में योजना बनी, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ आपके आ, क्या वो क्या थे, आ, पीछे की बातें थी कि किस तरीके से प्लान दिया गया और किस तरीके से हमने प्लानिंग कमीशन को एक्सेप्ट किया। तो प्लानिंग कमीशन हमने यहाँ पढ़ लिया और यहाँ पे हमने पीछे की बात कर ली। अब हम करते हैं फाइव ईयर प्लान को शुरुआत। यहाँ पे एक बात और एक कंफ्यूजन, दोनों बात और कंफ्यूजन दोनों होगा। वो इस ये होगा कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा कि योजना आयोग की स्थापना कब हुआ, तो आपके ऑप्शन में 1950 और उन्नीस सौ इक्यावन दोनों देगा, आपके ऑप्शन में 1950 और उन्नीस सौ इक्यावन दोनों देगा।
तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आप योजना आयोग की स्थापना की बात करेगा तो 1950 टिक कीजिएगा, लेकिन जब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि प्लानिंग कमीशन की शुरुआत कब हुई या प्लानिंग सॉरी फर्स्ट प्लान कब से बना, तो 1951। आप देख रहे हैं कि फर्स्ट प्लान 1951 को दिखाई दे रहा है ना, उन्नीस सौ इक्यावन फर्स्ट प्लान। तो आपसे पूछ सकता है कि पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरुआत हुई, तो 1951 में, और योजना आयोग कब बना, तो 1950 में। तो इसको याद रखना बड़ा आसान है और यहाँ पे बच्चे हमेशा कंफ्यूज कर जाते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि वो गलती ना करें। याद रखना क्या आसान है कि पहले कोई आयोग बनेगा, वो कुछ सुझाव देगा और उस सुझाव पे इंप्लीमेंट होगा, तब इंप्लीमेंटेशन के बारे में पढ़ेंगे ना। पहले तो आयोग पढ़ेंगे। तो पहले आयोग बना 1950 में, उसने काम किया, सुझाव दिया, कहा कि हमारे देश को डेवलपमेंट करने में पांच सालाना प्लान की जरूरत है कि हम एक बार प्लान बनाएंगे जो अगले पाँच साल के लिए काम करेगी वो प्लान, और अगले पाँच साल तक पूरे सरकार, सरकार की विधायिका, सरकार की कार्यपालिका सब जो है ना उसको अचीव करने में अपना कार्य करेंगे, और उसके लिए जो धन मुहैया कराने का काम है वो उसका भी सजेशन हम देंगे, वित्त आयोग सजेशन देगा, और फिर गवर्नमेंट के जितने भी एडवाइजरी बॉडी है सब सजेशंस देंगे। तो कहने का मतलब यह है कि योजना आयोग ने पांच वर्षों के प्लान को लेकर के बात किया कि हमारे डेवलपमेंट को पांच वर्षों के लिए रखा जाएगा। अब चूंकि इसके पीछे मैं मेरा पर्सनल समझ ये है कि चूंकि हमारे यहाँ सरकारें पाँच साल के लिए बनती है, तो वो कहीं ना कहीं ये दिमाग में उस समय चल रहा होगा कि चूंकि सरकारें पाँच साल के लिए बनती है तो जो सरकार आएगी उसको अगले पाँच साल में क्या क्या करना है वो हम आपको बता देते हैं, आप उस तरीके से पाँच साल तक चलिए, आपका डेवलपमेंट ऑटोमेटिक हो जाएगा। फिर आपकी सरकार गिरेगी, नई सरकार बनेगी, फिर नई सरकार को फिर से हम प्लान देंगे। तो कहीं ना कहीं ये मन में रहा होगा, लेकिन उनको क्या पता कि कुछ दिनों के बाद सरकार ऐसे बनने लगेगी, तेरह दिन की, तेरह महीने की, पाँच दिन की, आठ दिन की, जो अलग अलग राज्यों में भी देखे हैं सरकार एक एक दिन में भी चेंज हुए हैं, ठीक है, छः महीने में चेंज हुए हैं। तो ये ये तो चलो आ, हमारे आ, जो संसदीय प्रणाली है उसकी एक निगेटिव बातें हैं, ठीक है, कि सरकारें तुरंत गिर जाती हैं, ठीक है ना। लेकिन पॉजिटिव बातें क्या है कि संसदीय प्रणाली में जितने भी लोग हैं वो जनता के द्वारा चुने हुए हैं, तो ये पॉजिटिव बात है जिसे हम लोकतांत्रिक कहते हैं। तो देखो हर पहलू का कुछ ना कुछ निगेटिव होता है और उसको आपको झेलना होता है। कुछ बहुत अच्छे चीज़ों का थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट होगा और उस निगेटिव पॉइंट को आप इग्नोर कर दे तो फिर आप समझ लीजिए कि वो बहुत अच्छी चीज़ आपके पास रह जाएगा, ठीक है ना। चलिए, तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान 1951 से 1956, इस बात को आप याद रखिएगा। 1951 से 1956 प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन।
है ना, ठीक है। अब प्रथम पंचवर्षीय योजना के बारे में थोड़ा सा बात करें और एग्जाम का क्वेश्चन को हम यहाँ पे कोशिश करें कि सॉल्व हो जाए हमारा। एक दूसरी बात यहाँ पे जो हम आपको बताना चाहेंगे वो ये है कि जो योजना है उसको आप देखिएगा कि ये इक्यावन पाँच छप्पन तो कुछ इस तरीके से आगे डेवलप होगा। तो कभी आप अगर भूल जाएं और पहला योजना याद हो तो पहले योजना से पाँच पाँच साल जोड़ करके आप आगे बढ़ सकते हैं। हाँ, योजना में ब्रेक भी हुआ है तो उस ब्रेक को भी हम एक बार आपको बता देंगे, तो ब्रेक तो आपको हम याद दिला ही देंगे, ठीक है, क्योंकि वो ब्रेक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। तो योजना के ब्रेक ही आपको परेशान कर सकती है, नहीं तो पाँच पाँच साल जोड़ते चले जाएंगे तो आपको आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे, ठीक है। और इस पाँच साल को जोड़ने के लिए दो तीन योजनाओं को का सिर्फ आपको काल याद रखना पड़ेगा, बारहों का नहीं, सिर्फ दो या तीन योजनाओं का, क्योंकि जहां भी ब्रेक का लगेगा तो वहां पर पाँच पाँच साल जब आप जोड़ेंगे तो जो आपको याद है वहां तक नहीं पहुंचेगा, अरे लगता है कुछ गलत है, कुछ बीच में ब्रेक है, तो अपने आप वो ब्रेक भी याद आ जाएगा। तो ये एग्जाम में सॉल्व करने के लिए कुछ मेंटल एक्सरसाइज होता है जो मैं आपके साथ आ, अभी शेयर किया हूँ। और अगर मेरे लेवल तक पहुँच रहा पहुँच रहे हैं आप, जो मैंने अभी सिखाया है, तो ये मेंटल एक्सरसाइज आप करेंगे तो एग्जाम का क्वेश्चन आपका बनेगा, ठीक है। तो सुन करके एक बार देखिएगा मैंने क्या बोला है। चलिए ठीक है, प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन, और इसके जो एग्जाम का क्वेश्चन है वो यही एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करते हुए चलेंगे बेटा, ठीक है। एग्जाम का क्वेश्चन ये है कि हैरड डोमर मॉडल पर आधारित था, वीवीआई पहला क्वेश्चन एग्जाम का। दूसरा मोस्ट वीवीआई जिसको बोलते हैं एमवीवीआई दूसरा क्वेश्चन, इस प्रथम पंचवर्षीय योजना यानी कि किस पंचवर्षीय योजना में एग्रीकल्चर को सबसे ज़्यादा प्राथमिकता दी गई थी, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में एग्रीकल्चर सबसे ज़्यादा प्राथमिकता में थी। अब आप बोलेंगे सर एग्रीकल्चर क्यों प्राथमिकता में थी, तो क्यों नहीं हो, क्योंकि देश तुरंत आज़ाद हुआ है। आप देख रहे हैं ना, उन्नीस सौ सैंतालीस में आप आज़ाद हुए हैं, आपके देश के लगभग साठ से सत्तर परसेंट आबादी एकदम भूखा नंगा है, खाना नहीं है उसके पास। आपके एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट एकदम कमज़ोर है, आप बाहर से खाना को मंगा रहे हैं, यानी कि गेहूं और जो भी चावल वगैरह जो, उसको आप क्या कर रहे हैं, आयात कर रहे हैं। तो वैसे हालात में जो बेसिक नीड है भोजन, पेट ही नहीं भरेगा तो फिर लोग कपड़े के बारे में, जैसा कि मैंने क्या बताया कि बेसिक नीड, मैंने बताया ना कि कोई भी जो संस्था होगा वो उसका इंटेलेक्चुअली या कोई भी पर्सन होगा उसका साधारण बुद्धिमत्ता ये होगा कि पहले खुद को जिंदा रखो, और खुद को जिंदा रखने के लिए सबसे प्राथमिकता है भोजन। तो हमारे जो देश के उस समय चलाने वाले लोग थे, जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री है तो हम उन्हीं का नाम लेंगे, तो उन्होंने सबसे प्राथमिकता में रखा भोजन यानी कि कृषि। तो सिंपल है, जब प्राथमिकता, देखो ये सिंपल बात है ना, मैंने आपको बताया था कि खाना ही सब कुछ है, तो खाना नहीं मिलेगा तो फिर कैसे काम चलेगा। भूखे पेट न भोए भजन गोपाला, ले ला तू अपन कंठी माला, बात समझ में आ रहा है। तो एग्रीकल्चर को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई। ठीक है, चलिए 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत किया गया, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू किया गया 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, तो ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है। 2 अक्टूबर 1952 सामुदायिक कार्यक्रम कम्युनिटी डेवलपमेंट। दरअसल ना क्वेश्चन में कम्युनिटी डेवलपमेंट ही पूछ दिया है, ठीक है, कम्युनिटी डेवलपमेंट ही, ऐसे हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख करके। तो कम्युनिटी डेवलपमेंट 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन, नाइनटीन फिफ्टी टू, दो अक्टूबर यानी कि महात्मा गांधी का जन्मदिन, तो उससे आपको याद हो जाएगा, और 1952 यानी कि एक साल बाद ही प्लानिंग कमीशन के। ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, कुछ कुछ बातें बात करते हैं। 1950 में एनएसओ की स्थापना हुआ, ये बात करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये बात हम लोगों ने पहले कर लिया। बात करने की जरूरत है कि इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान चूंकि एग्रीकल्चर और उससे जुड़े हुए जितने भी चीजें थी उस पर बहुत ज्यादा ध्यान दिया दिया गया। एग्रीकल्चर के ऊपर, सिंचाई के ऊपर, फर्टिलाइजर्स के ऊपर, इन सारे चीजों पे बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया। तो अगर बहुत ध्यान दिया गया तो समझ लीजिए कि दामोदर घाटी का दामोदर घाटी निगम पश्चिम बंगाल में, ठीक है, इसका स्थापना किया गया, डीवीसी परियोजना जिसको आप बोलते हैं। भाखड़ा नांगल ये भी सिंचाई के लिए पंजाब सतलज नदी पे, और हीराकुंड परियोजना कहाँ, उड़ीसा महानदी पे। ये सारे पहले पंचवर्षीय योजना के दौरान ही बने थे, फर्स्ट पंचवर्षीय योजना के दौरान ही इन सब का निर्माण किया गया था, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब चलिए सेकेंड पंचवर्षीय योजना। अब दूसरा पंचवर्षीय योजना में जब जाते हैं तो करना क्या है कि छप्पन से लेकर के इकसठ देखना है ना, फिफ्टी सिक्स, छः पाँच ग्यारह, छप्पन से लेकर के इकसठ। ये देखिए दूसरा पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस के मॉडल पे आधारित था। पीसी महालनोबिस, ये क्वेश्चन एग्जाम में बन जाते हैं, ध्यान रखिएगा पीसी महालनोबिस वाला। और आपको मैं बता दूं कि इन्होंने ही सीएसओ की स्थापना में योगदान दिया था और सांख्यिकी दिवस इन्हीं के डेट ऑफ बर्थ पे मनाया जाता है, इन्हीं के जन्मदिन पे मनाया जाता है, आपको ही पता है। और अगर आपको पता है तो आप हमें वो डेट कमेंट में लिखेंगे कि कौन से डेट को पीसी महालनोबिस साहब का जन्मदिन मनाया जाता है, जो सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। मैं आपको हिंट दे देता हूँ ट्वेंटी नाइन, अब आपको देना है जनवरी से लेकर के दिसंबर तक के बीच के महीना, और ट्वेंटी नाइन मैंने बता दिया, आगे आप लिखेंगे, ठीक है, आगे आप लिखो। चलो पीसी महालनोबिस साहब, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिएगा सेकेंड फाइव ईयर हुआ क्या कि पहले पंचवर्षीय योजना में, मेरी बात को अच्छे से समझिएगा, पहले पंचवर्षीय योजना में बहुत ज़्यादा सफलता मिली, बहुत ज़्यादा का मतलब ठीक ठाक सफलता मिली, यानी कि उस समय जवाहरलाल नेहरू जी बहुत ज़्यादा खुश हुए कि चलो ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, बहुत अच्छा मॉडल है, हमने जो चाहा या हम जो टारगेट किए थे उससे ज़्यादा हमने अचीव किया, ये एक बेहतर मॉडल के रूप में साबित हो रहा था पहला पंचवर्षीय योजना, ठीक है ना। उसके बाद ठीक दूसरा पंचवर्षीय योजना में उन्होंने कहा कि हम इंडस्ट्री के ऊपर फोकस करेंगे, क्योंकि उद्योग अगर नहीं होगा तो हम तेजी से डेवलप नहीं करेंगे। दरअसल जवाहरलाल नेहरू एक ऐसे प्रधानमंत्री थे या एक ऐसे विचार वाले व्यक्ति थे जो कि बहुत तेजी से देश का डेवलपमेंट करना चाहते थे, जो एक ऐसे प्रधानमंत्री थे जो ये चाहते थे कि हमारा देश कितना जल्दी कितनी तेजी से आगे विकास हो, क्योंकि एग्रीकल्चर जब पहली बार में उन्होंने देखा कि सफलता पा रहा है तो वो वो चलता रहा और उसके बाद इंडस्ट्री को उन्होंने तुरंत अपने पंचवर्षीय योजना में इंक्लूड कर लिया। नहीं तो वो क्या करते, दूसरे पंचवर्षीय योजना में भी एग्रीकल्चर को इंक्लूड करते और फिर आपको आराम से आहिस्ता से एग्रीकल्चर पे जब पूरा पकड़ हो जाता तब इंडस्ट्री को आगे बढ़ाते, ऐसा कर सकते थे। लेकिन उनके मन में था कि हमारे जो डेवलपमेंट है उसमें तेज़ी कैसे आए और इंडस्ट्री को कहीं ना कहीं वो तेज़ी का उसको इंडस्ट्री को दरअसल जवाहरलाल नेहरू ना, एक बात मैं आपको बता दूं कि इंडस्ट्री को वो नए युग का मंदिर समझते थे जवाहरलाल नेहरू जी, नए युग का मंदिर। उनका मानना था कि जो उद्योग है वो आधुनिक युग का मंदिर है, ठीक है। क्यों? क्योंकि पहले के ज़माना में जिस तरीके से या आज भी जो डिवोटी लोग हैं, जो कि भक्त हैं, वो आप जानते हैं कि मंदिर वगैरह पे ज़्यादा बिलीव करते हैं कि मंदिर में जाएंगे तो हमको नौकरी मिल जाएगी या हमारा व्यापार अच्छा चल जाएगा। <coughs> सबकी अपनी अपनी विचार है, सबकी अपनी अपनी <coughs> सॉरी सबकी अपनी अपनी आस्था है, उस आस्था पे मेरा बिल्कुल भी एक शब्द नहीं बोलना है, ठीक है। और संविधान ने, बाबा साहेब अम्बेडकर ने आपको ये अधिकार दिया है कि आप अपनी आस्थाओं का प्रदर्शन करें, अपने आप में आप कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है जब तक कि अगले को चोट ना लगे, तो ये ठीक है। लेकिन जवाहरलाल नेहरू जी का मानना था कि अब लोगों की जो हसरतें हैं, लोगों की जो ख्वाहिशें हैं, लोगों की जो आ, क्या बोलते हैं विचार आ, आ, मतलब मांग है, वो अब इसी इंडस्ट्री से पूरा होगा और इसीलिए उन्होंने आधुनिक युग का मंदिर कहा था इंडस्ट्री को जवाहरलाल नेहरू जी ने। और इसीलिए उद्योग को वो प्राथमिकता पे दिए थे दूसरी पंचवर्षीय योजना में, यानी कि पहले में देखो कृषि दे दिया और दूसरे में तुरंत क्या दे दिया, उद्योग, कि चलो ठीक है अब उद्योग को आगे बढ़ाते हैं। और उद्योग का ऐसा कहानी था कि देखो स्टील जो इंडस्ट्री लगी समय, दुर्गापुर में स्टील इंडस्ट्री लगी जो बंगाल में है, भिलाई में स्टील इंडस्ट्री लगी जो छत्तीसगढ़ में है, राउरकेला में इंडस्ट्री लगी जो जर्मनी में है आपको पता है, दुर्गापुर में जो इंडस्ट्री लगी वो यूनाइटेड किंगडम की सहायता से यानी ब्रिटेन की सहायता से, भिलाई में जो इंडस्ट्री लगी वो रूस के सहायता से, राउरकेला में जो इंडस्ट्री लगी वो <clears throat> जर्मनी के सहायता से। तो ये जो इंडस्ट्रीज वगैरह की स्थापना हुआ ये अपने आप में एक बहुत बड़ा कदम था सेकंड पंचवर्षीय योजना का। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है तो मैं इसको कैसे याद रखता हूँ पता है, देखो Durgapur UK, Delhi university DU, Bhilai रूस, भिलाई बी से भिलाई और आर से रूस बी आर, और यहाँ पे राउरकेला जर्मनी, आर से राउरकेला और जे कर देता हूं, जी से होता है लेकिन जे कर देता हूं Germany, R J Rajasthan, B R Bihar, D U Delhi. और इससे आप याद रख लीजिए दुर्गापुर यूके, भिलाई रसिया, राउरकेला जर्मनी। ठीक है, ये इस तरीके से याद करके रख सकते हैं। ये देखो कभी-कभी मैं भी बना लेता हूँ ट्रिक, लेकिन मेरा विश्वास तो इस पे होता नहीं जैसा कि आप जानते हैं। लेकिन चलो ये मेरा है, मतलब मैंने अपने याद करने के लिए इसको बनाया था, तो आप दूसरे तरीके से भी इसको याद कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी इंटेलेक्चुअलिटी क्या है, आप कितना हद तक आप इसको ध्यान में रख सकते हैं। चलिए ठीक है, 1956 में 1956 में एलआईसी की स्थापना की गई, एलआईसी 1956 में, ठीक है ना। 1956 में क्या स्थापना किया गया, एलआईसी। और आप जानते हैं कि एलआईसी आज आपके देश में बहुत बड़ा <laughs> कैश का एक बहुत बड़ा संस्था है, जिसके पास कैश है, बहुत बड़ा संस्था है एलआईसी गवर्नमेंट का, जिसके पास बहुत सारे एसेट्स हैं, बहुत सारे एसेट्स हैं, और बहुत बड़ा संस्था है एलआईसी आपके देश का, जो कि आपके स्टॉक मार्केट को जब चाहे जैसे चाहे हिला देता है, ठीक है ना। ये ये इसमें बहुत ताकत है और इसका अपना एक आईपीओ भी शायद सुनने में आ रहा है कि आ रहा है। तो चलिए इन सब बातों पे आप कितना ध्यान देंगे, आपको पढ़ना है। तो एल आई सी 1956, और आप में से बहुत सारे लोगों का एल आई सी में बीमा भी हुआ होगा, मेरा नहीं है लेकिन करवाना है, मुझे डर लग रहा है, ठीक है, कोरोना से। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा पंचवर्षीय योजना, थर्ड फाइव ईयर प्लान की बात हम लोग कर रहे हैं। तीसरा पंचवर्षीय योजना, थर्ड फाइव ईयर प्लान 1961 से 1966 है, थर्ड फाइव ईयर प्लान। उद्देश्य है स्वतंत्र अर्थव्यवस्था। उद्देश्य क्या है? स्वतंत्र अर्थव्यवस्था, यानी कि make economy independent. Third five year plan का ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है, ठीक है ना। चलिए, इंडिपेंडेंट यानी स्वतंत्र, मतलब अपने आप में जो आत्मनिर्भर, ऐसे समझ लीजिए कि आत्मनिर्भर इकोनॉमी की बात कहता है, ठीक है। गाडगिल गाडगिल योजना कहा जाता है या सुखमय चक्रवर्ती मॉडल कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन एक बार देख लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन एक बार एग्जाम में आए हैं। हाँ, तीसरी पंचवर्षीय योजना के बारे में बात क्या है कि ये योजना इकसठ से छियासठ तक की थी, 61 से 66, और इस योजना में कुछ ऐसी घटनाएं हुई कि योजना सफल नहीं रहा। सफल छोड़ो, योजना बिल्कुल बुरी तरीके से विफल रहा, और विफलता ऐसी कि आगे चल कर के योजना को रोक देना पड़ा कुछ समय के लिए। मतलब इतना बड़ा विफलता था कि थोड़ा सा हमें क्या लेना पड़ा, ब्रेक लेना पड़ा तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा, और जो मैं बता रहा हूं वही एग्जाम का क्वेश्चन है, ध्यान रखना, मेरे समझाते हुए जो एग्जाम का क्वेश्चन निकल जाता है, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको उसमें दिख जाएगा। तो मुझे बहुत गौर से सुनिए, मुझे बहुत गौर से समझिए, ठीक है ना, ध्यान रखना। तीसरी पंचवर्षीय योजना इतना बड़ा फेलियर था, इतना बड़ा फेलियर था कि हमको जो है ना योजना से थोड़ा सा ब्रेक लेना पड़ा। अरे रुको भाई रुको, बाप रे इतना बड़ा झटका लगा है, देश तो एकदम बिखर जाएगा, थोड़ा सा रुको, आराम से चलते हैं, आराम से चलते हैं। तो थोड़ा सा जो रुकने की बात हुई ना, इसी को योजना में ब्रेक कहते हैं या प्लान हॉलीडे कहते हैं, जो कि हम आपको तुरंत पढ़ेंगे। पहले तीसरी पंचवर्षीय योजना के झटका को देखें, क्या क्या झटका लगा था। भारत और चीन का युद्ध हुआ था 1962 में, और जानते हैं कि इस युद्ध में हमारी कोई जीत हुई नहीं थी और इसको हम एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है ना। 1962 में भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था 1960 में, उन्नीस सौ पैंसठ में। और इस युद्ध में पा, पाकिस्तान अपने यहाँ जश्न मनाता है और इसको आ, आ, क्या बोलते हैं कि हम जीते थे, यानी कि भारत पाकिस्तान को उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध में पाकिस्तान जीत लिया था, ऐसा पाकिस्तान पढ़ाते हैं। और हम जानते हैं कि हमने जीता था, हम जानते क्या है, हम तो जीते ही हैं, तो ये बात आपको पता है। हाँ, ये जरूर पाकिस्तान मतलब पहला ऐसा देश है जो अपनी हार को भी अपना नेशनल डे मना के रखा हुआ है। खैर चलिए, तो भारत पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था, फिर उसी साल सूखा भी आया था, ये एक बहुत बड़ा कारण था। और इन सब से उबरे या नहीं ही उबरे थे, और ये युद्ध भारत और चीन का युद्ध था ना, एक ऐसा युद्ध था जो कि ये समझ लीजिए कि जवाहरलाल नेहरू जी के जीवन का बहुत बड़ा दुख था। मतलब जवाहरलाल नेहरू जी इस चीन युद्ध के बाद इतना बुरे तरीके से टूटे थे। और ये बात आपको बहुत सारे इंटरव्यू में, और जो न्यूट्रल लोग हैं, ऐसा नहीं कि जो पॉलिटिकल लोग हैं, न्यूट्रल लोग जैसे कि अभी लता मंगेशकर जी की मृत्यु हुई, लता मंगेशकर जी की, तो उन्होंने भी ये बात कही कि वो इतना ज़्यादा टूटे हुए थे भारत चीन युद्ध से कि वो ज़्यादा दिन तक जी नहीं पाए। और जानते हैं कि 1964 में जवाहरलाल नेहरू जी की क्या होती है, मृत्यु हो जाती है 1964 में। और ये भारत के लिए बहुत बड़ा झटका था। मतलब उस समय ये कहा जाता था कि जवाहरलाल नेहरू अगर नहीं होगा तो भारत का प्रधानमंत्री कौन, मतलब कुछ विकल्प ही किसी को दिखाई नहीं दे रहा था दूर दूर तक इनके सामने में, जवाहरलाल नेहरू जी के सामने में। ये इतने बड़े भारत के कद्दावर, इतने बड़े लोग थे भारत में, ठीक है। तो जब इनकी मृत्यु हो जाती है 1964 में जवाहरलाल नेहरू जी की, तो ये बहुत बड़ा झटका था, क्योंकि चीन से हम युद्ध हार चुके हैं। उसके ठीक बाद जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु हो जाती है, लाल बहादुर शास्त्री को प्रधानमंत्री बनाया जाता है और उसी समय भारत और पाकिस्तान का युद्ध होता है 1965, जय जवान जय किसान। और सूखा, ये योजना बुरी तरीके से विफल रही। तो विफलता का कारण आपको समझ में आ गया होगा, जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु, भारत चीन युद्ध, पहले युद्ध फिर मृत्यु, भारत पाकिस्तान युद्ध और सूखा। चलिए ठीक है, तो तीसरी पंचवर्षीय योजना में हमारे ऊपर झटके पे झटके लगे, जैसे होता है ना कि एकदम से झटका पे झटका लगता चला गया, और फिर वहाँ से अगर आप उभर के निकलते हैं तो फिर आप एक, एक बेहतर पर्सनालिटी के रूप में दिखाई पड़ता है, और ठीक उसी तरीके से हम बेहतर एक देश के रूप में दिखाई पड़े हैं दुनिया के सामने में। ये यहाँ पे झटका लगा। फिर 1990 का जो हमारा इकोनॉमी क्राइसिस था, लगभग इकोनॉमिक क्राइसिस में ही थे, वो झटका लगा जिसको पीवी नरसिम्हा राव, मनमोहन सिंह जी ने उबार करके ऊपर लेके आया। तो ये सारे हमारे देश के ऐसे लोग हैं जो कि हमारे देश को आज जहाँ है वहाँ पहुँचाने में योगदान दिया है, और उसमें अटल बिहारी वाजपेयी जी, नरेंद्र मोदी जी के भी योगदान अलग तरीके से है। तो ये सब बड़े लोग हैं हमारे यहाँ, ठीक है। चलिए 1964 की बात करते हैं, 1964 की, तो आईडीबीआई की स्थापना किया गया, ठीक है। 1964 में आईडीबीआई की स्थापना किया गया। 1964 में ही बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किया गया, और FCI food corporation of India की स्थापना 1965 में किया गया। तो ये भी ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, वहां ध्यान रखिएगा। आईडीबीआई की स्थापना 1964, 1964 में बोकारो स्टील आ, आ, क्या बोलते हैं प्लांट की स्थापना, और एफसीआई की स्थापना 1965। यहाँ पे देखिएगा बोकारो फिर से आ गया, बोकारो, और फिर से आ जाएगा आर, ठीक है ना, रसिया, ठीक है ना, यूएसएसआर के सहयोग से। तो 1964 बोकारो स्टील। तो थर्ड पंचवर्षीय योजना को आपने देख लिया कि किस तरीके से हमारे ऊपर विपदाएं आईं और उस विपदाओं से निकल करके हम आज निखर के एक देश के रूप में सामने में हैं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थर्ड के बाद हम लोग बात करते हैं, जैसा कि मैंने आपको कहा कि इतना बड़ा झटका हमको लगा कि हम प्लान को रोक दिए। हम बोले कि नहीं रुक जाओ भैया, रुक जाओ, क्योंकि अभी प्लान रोकना ही सबसे प्रायोरिटी था, और हमने प्लान को रोका, और प्लान रोक करके हमने पहली बार प्लान से थोड़ा सा देर के लिए एक छूट लिया, एक छुट्टी लिया, एक ब्रेक लिया, और जिसे प्लान हॉलीडे के रूप में एग्जामिनर क्वेश्चन में पूछ लेते हैं। तो ये प्लान हॉलीडे ही है। 1966 से 1969 ये प्लान हॉलीडे ही है। तीन एनुअल प्लान बनाया गया, यानी कि 1966 से 67, 67 से 68, 68 से 69, तीन एनुअल प्लान जो आपको सामने में दिख रहा है ये बनाया गया, और उसके आधार पे 2-3 साल तक डेवलपमेंट अपने देश का चला, यानी कि अगला प्लान शुरू नहीं किया गया, हम रोक दिए। और इसी समय ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत होती है, हरित क्रांति की शुरुआत होती है अपने देश में, और अपने देश में हरित क्रांति के शुरुआत करने वाले हैं स्वामी, चलो इसको पूरा नाम आप हमें बता देंगे कि हरित क्रांति की शुरुआत अपने देश में या हरित क्रांति के पिता अपने देश में किसको कहा जाता है, कमेंट में बोलना। और अब दूसरा क्वेश्चन कि वर्ल्ड वाइड हरित क्रांति के पिता किसे कहा जाता है? World wide green revolution, father of green revolution world wide, विश्व का किसे कहा जाता है? ये दोनों क्वेश्चन आपके पास है। मैं क्लू देता हूं, वो मैक्सिको के थे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ जाए। तो स्टार्टिंग ग्रीन रेवोल्यूशन इसी समय। अब यहां से एक एग्जाम का क्वेश्चन और एक कंफ्यूजन दोनों मैं यहाँ पे दूर करता हूं और दोनों आपको यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। एग्जाम का क्वेश्चन ये है कि ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में हुई। अगर आपको पंचवर्षीय योजना में प्लान हॉलीडे ना दे, यानी कि प्लान हॉलीडे या हॉलीडे या या थ्री एनुअल प्लान ऐसा करके ऑप्शन ना दे, तो समझ लीजिए कि वो आपको थर्ड पंचवर्षीय योजना ऑप्शन में दे रहा है और आपको बुला रहा है कि तुम आओ और तीसरा टिक करो, क्योंकि हम चाहते हैं कि तीसरा टिक करके आप एक नंबर लेके जाओ। जबकि आपको पता है कि थर्ड फाइव ईयर प्लान एकदम बिल्कुल फेल था और थर्ड फाइव ईयर प्लान के बाद हमने प्लान हॉलीडे मनाया और उसमें ग्रीन रेवोल्यूशन को शुरुआत किया। ये बात बिल्कुल सच है, लेकिन एक बात और ध्यान में रखिएगा कि जब एग्जाम का क्वेश्चन बनता है तो वहां पे आपको फंसाने के लिए कुछ बातें रखी जाती है और उन बातों को मैं यहाँ पे बता दिया हूँ। फिर से बता दूं कि अगर ग्रीन रेवोल्यूशन की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना में हुई, अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया और ऑप्शन में ये ना रहा ना रहा तब, अगर ये रह गया तो इसी टिक करके आना और चैलेंज कर देना, लेकिन ये ना रहा तो थर्ड फाइव ईयर प्लान टिक करके आ जाना, कोई दिक्कत नहीं होगा, एग्जाम में नंबर आपको मिल जाएगा पक्का, ठीक है। कोई कंफ्यूजन दूर कर दिया मैंने, कोई टीचर इस कंफ्यूजन को दूर नहीं करेगा। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फोर्थ फाइव ईयर प्लान यानी कि चौथी पंचवर्षीय योजना है, फोर्थ फाइव ईयर प्लान 1969 से 1974। चूंकि आप जानते हैं कि हम यहाँ पे इतना ज़्यादा दुखी थे कि हमने योजना से ब्रेक लिया था, और योजना से ब्रेक लेने के कारण आप देख रहे हैं कि 96, 67, 68, 69, तो अगला योजना कहाँ से शुरू हो गया, 69 से 74, फोर्थ फाइव ईयर प्लान 69 से 74, ठीक है। अब चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो फोर्थ फाइव ईयर प्लान जो है ना, इसमें दो बातें बड़ा इंपॉर्टेंट है, दो बातें, लेकिन अब तीन बात तो लिखा हुई मैं और दो बातें इंपॉर्टेंट ही है, तो तीनों बात कर लेते हैं। इसमें क्या लिखा हुआ है, तो तीनों बात यह है कि स्थिरता और न्याय के साथ विकास यानी growth with stability and justice, ये इस योजना का ऑब्जेक्टिव था। इस योजना का क्या था, ऑब्जेक्टिव था, उद्देश्य था, ऑब्जेक्टिव था। और इस योजना में हुआ क्या वो देखिए, द वेरी फेमस इकोनॉमी का बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाने वाला, और वो यहाँ पे है, वो क्या है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में 14 बैंकों को नेशनलाइज किया गया। इंदिरा गांधी जी की सरकार बनी थी और इंदिरा गांधी जी ने 14 बैंकों को राष्ट्रीयकरण कर दिया। तो 1969 14 बैंकों को राष्ट्रीयकरण किया गया, 14 बैंक को नेशनलाइज किया गया इंदिरा गांधी जी के द्वारा, उनकी गवर्नमेंट थी, वो भारत के प्रधानमंत्री बन के आई थी, ठीक है। और उसके बाद 1974, 1974 पहला एटॉमिक टेस्ट हुआ और उस एटॉमिक टेस्ट का नाम था और स्माइलिंग बुद्धा, स्माइलिंग बुद्धा पहला परमाणु परीक्षण, स्माइलिंग बुद्धा। ये परमाणु परीक्षण दुनिया को ये बताने के लिए कि कमजोर ना समझो हमको, कि जो मर्जी वो तुम करवा लोगे, हमारे पास भी कुछ है। तो क्या है हमारे पास, तो देख लो हमारे पास क्या है। भगवान बुद्ध मुस्कुरा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि मुस्कुराने के चक्कर में तुम हमारे यहाँ आ जाओ। फिर हम भगवान बुद्ध को थोड़ा दूसरे तरीके से भी अप्लाई करना जानते हैं, और ये 1974 में हमने सबसे पहले दिखला दिया, और उसके बाद 1998 में पोखरण में भी दिखलाया। लेकिन अभी यहाँ पे ध्यान रखिएगा 1974 का स्माइलिंग बुद्धा जो पहला परमाणु परीक्षण था, लोगों को ये बता दिए हम कि हम क्या हैं, ठीक है। लोग समझें कि हमसे थोड़ा तरीके से बात करें, खास करके हमारे आसपास वाले लोग हमारे ऊपर कुछ ज़्यादा ही एग्रेसिव नज़र रख रहे थे, जो आज भी जानते हैं रखे हुए हैं एग्रेसिव नज़र। कोई बात नहीं है, डरते थोड़ी हैं हम। चलिए, तो फोर्थ फाइव ईयर प्लान यानी चौथी पंचवर्षीय योजना में हमने दो बातें की, चौदह बैंकों को राष्ट्रीयकृत किया यहाँ पे 1969 में, और पहला परमाणु परीक्षण किया। उस परमाणु परीक्षण का जो नाम था वो क्या था, स्माइलिंग बुद्धा, ठीक है ना। भगवान बुद्ध मुस्कुरा रहे हैं, भगवान बुद्ध मुस्कुरा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे, पांचवी पंचवर्षीय योजना यानी फिफ्थ फाइव ईयर प्लान, ये कब शुरू हुआ, 1974 से 1979। पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से 1979।
गरीबी उन्मूलन इस योजना का प्रमुख रूप से एक नारा था, गरीबी उन्मूलन, उन्मूलन पॉवर्टी इरेडिकेशन पंचवर्षीय योजना का। और यहाँ पे जो पॉइंट है एक और बता देते हैं कि पांचवी पंचवर्षीय योजना में क्या हुआ, यहीं पे इसी समय और कुछ बातें हुआ। अब चूंकि पॉलिटी में मैं कुछ बात कर चुका हूं और ये कहीं भी आप जानते हैं देश पॉलिटी के हाथों में है, ये बात आप मान के चलिए कि जिस तरीके की सरकारें होती हैं उसी तरीके का देश बनता है। तो उसको फिर से एक बार डिस्कस कर ले, बड़ा आप ध्यान से सुनना, बड़े इंटरेस्टिंग पॉइंट है। हुआ ये कि इस समय तक इंदिरा गांधी जी की सरकार थी और इंदिरा गांधी कहीं ना कहीं एक मजबूत प्रधानमंत्री के रूप में निकल के आई थी, क्योंकि आप देख रहे हैं कि 1969 में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, 1971 में बांग्लादेश जैसे नए देश का निर्माण करा दिया। Indira Gandhi the iron lady है क्या, देश का निर्माण करा दिया। कितने ऐसे प्रधानमंत्री है जो अपने बदौलत देश का निर्माण करा दिया हो, कितने ऐसे प्रधानमंत्री है बताओ, और वो एक अलग देश बना दिया अपने पड़ोस में, अलग कहीं नहीं कहीं जाके सपोर्ट किया, अपने पड़ोस में बगल में, आओ बच्चा तुम रहो मेरे साथ, हम हम तुम्हारे साथ हैं, ऐसा करके इंदिरा गांधी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इंदिरा गांधी जी का एक और बात है जिसके लिए उनको लोग कोसते हैं, ठीक है ना, हमारे देश के जनता, कि उन्होंने 1975 में इमरजेंसी लगा दिया। 1975 में क्या कर दिया, इमरजेंसी लगा दिया। ये बात आप समझ लीजिए, इसके आलोक में देखेंगे आप पंचवर्षीय योजना के ध्यान को रखते हुए इमरजेंसी लगा दिया इंदिरा गांधी जी ने, इमरजेंसी लगा दिया और उस इमरजेंसी का विरोध आप जानते हैं जितने भी विरोधी थे उन्होंने किया, आपको पता है। और उस इमरजेंसी के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे, नहीं बताऊंगा, आंसर बताओ, कमेंट करो कि भारत के राष्ट्रपति कौन थे जब 1975 के इमरजेंसी लगा था और किस बेस पे लगा था। मैंने पॉलिटी के क्लास में बता दिया है, तुमको बताना है आंसर कि वो किस आधार पे बना था, बत, लगाया गया था 1975 का इमरजेंसी, और कौन थे उस समय भारत के राष्ट्रपति। ठीक है, तो इमरजेंसी जब इम्पोज हुआ और जो भी जैसे उस समय अटल बिहारी वाजपेयी जी या लाल कृष्ण आडवाणी जी और जितने भी नेता थे बड़े बड़े, वो सब जेल गए थे इमरजेंसी में, और उससे जेपी आंदोलन चला था, जयप्रकाश नारायण का आंदोलन, ये सारी कहानी चल रही थी पॉलिटिकली। ठीक है, जयप्रकाश नारायण जी नाम सुनते हैं, उसी आंदोलन का उपज है हमारे लालू प्रसाद यादव जी या मुलायम सिंह यादव जी या नीतीश कुमार जी, रामविलास पासवान जी जो अब नहीं रहे, रघुवंश बाबू जो अब नहीं रहे, तो ये बड़े बड़े नेता उसी आंदोलन के उपज थे, उसी आंदोलन का एक आ, क्या बोलते हैं, आ, मानस आ, आ, कहे जाते हैं ये बड़े नेताओं को। ठीक है, चलिए, तो इंदिरा गांधी जी की सरकार उस समय गिर गई, इंदिरा गांधी जी का सरकार गिरी, इमरजेंसी तो लागू था, इंदिरा गांधी जी की सरकार चुनाव में, इंदिरा चुनाव में हार गई तो इंदिरा इंदिरा गांधी जी की सरकार गिर गई। तो सरकार एक नया बना और वो सरकार था मोरारजी देसाई की जनता पार्टी की सरकार, और मोरारजी देसाई की सरकार ने इस पांचवी योजना को रास्ते में ही ब्रेक कर दिया। और वो रास्ता क्या था, 1978, यानी कि पांचवी योजना जो 74 से 79 तक चलना था, इसको 1978 में ही क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। 1978 में, 1978 में ही ब्रेक कर दिया उस मोरारजी देसाई की सरकार ने, यानी कि जनता पार्टी की सरकार ने। और इंदिरा गांधी जी कुछ समय के लिए जेल भी गई थी उस समय, ठीक है ना।
ठीक है, बात समझ में आ गया। तो पांचवी योजना का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 1978 में ये ब्रेक हो गई थी। और इस योजना का एक और पॉइंट है इंपॉर्टेंट कि 1975 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना हुई, आरआरबीज की स्थापना हुई, RRBs rural regional bank RRB, ठीक है ना, 1975 में। अब आपको ऑप्शन में क्वेश्चन में ये बताना है कि आरआरबी पहला आरआरबी कौन सा था, यानी पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कौन सा था, ये आपको हमको कमेंट में लिख करके आंसर करना है। तो 1975 में आरआरबी की स्थापना हुई, यहाँ पे लिखा मैंने 1975, मैं दूसरे कलर से कर दूं क्या, चलो दूसरे कलर से। 1975 में एस्टेब्लिशमेंट ऑफ क्या, रीजनल रूरल बैंक आरआरबी की स्थापना की बात यहाँ पे की गई, ठीक है, आरआरबी पक्का। चलिए, तो 1978 में पंच पांचवी पंचवर्षीय योजना क्या हो गया, ब्रेक हो गया। चौथी पंचवर्षीय योजना में नेशनलाइजेशन हुआ, परमाणु परीक्षण, स्माइलिंग बुद्धि और स्माइलिंग बुद्धा, सॉरी सॉरी भगवान बुद्ध। तो और पांचवी पंचवर्षीय योजना में 1978 में योजना ब्रेक और आरआरबी की स्थापना। अब यहाँ पे देखिए आगे क्या होता है, पांचवी से पांचवी पंचवर्षीय योजना में योजना ब्रेक हुई। जब योजना ब्रेक हुई, अब चूंकि कहानी मैं सुना रहा हूं तो उस कहानी को आगे लेकर के चलता हूं। इंदिरा गांधी जी जेल में है और योजना ब्रेक हो चुकी है। इंदिरा गांधी जी जेल में थी, जेल से बाहर भी निकली, फिर चुनाव वगैरह हुआ और इंदिरा गांधी जी बहुत बड़े मेजोरिटी से जीत करके वापस आई। ये सारी है पॉइंट। यहाँ पर यह है कि उस समय जब योजना ब्रेक हुआ तो लंबे दीर्घ अवधि के योजना को शुरुआत किया गया जनता पार्टी की सरकार, मोरारजी देसाई की सरकार के द्वारा दीर्घ अवधि की घोषणा योजना की शुरुआत हुई। और उस दीर्घ अवधि की योजना की शुरुआत 1978 से ही उन्होंने किया। कब से किया? 1978 से। लेकिन उस दीर्घ अवधि योजना को पाने के लिए हर साल योजना बनाने का प्रस्ताव लिखा, जिसको रोलिंग प्लान कहते हैं। मेरी बात को अच्छे तरीके से समझो। कैसे? देखो, मान के चलो कि हम 20 वर्ष का योजना शुरू किए, 20 वर्ष का, और इस 20 वर्ष के योजना तक पहुंचने के लिए, यानी 20 वर्ष के तक का एक टारगेट रखे कि भैया ये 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 टारगेट है, और इस टारगेट तक पहुंचने के लिए हमको एक एक वर्ष का योजना बना बना करके इस टारगेट तक पहुंचेंगे, तो ये जो है ना रोलिंग प्लान कहलाया। चलो यहाँ पर बना लिए, यहाँ पर बना लिए, यहाँ पर बना लिए, तो ये इसी को रोलिंग प्लान कहते हैं, रोलिंग प्लान, ठीक है ना। हर साल योजनाओं को चेंज करना, एक नई तरीके से योजना बनाना, उसके पीछे पिछले की योजना की कमियों को देखना, आगे सुधार करना, ये सारी चीजें यहाँ पे चल रही थी, ठीक है। चलिए, जनता पार्टी की सरकार द्वारा शुरू किया था रोलिंग प्लान 1978 से लेकर के 80, और ये क्वेश्चन एग्जाम में पता नहीं कितने बार पूछा है ना, जिसका कोई बेहिसाब बार पूछा है, ठीक है। वो प्लान ब्रेक जो पहली बार मैंने आपको कहानी सुनाया था कि आ, हमारे जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु हुई, उसके बाद हमारे आ, हम आ, चीन से लड़े और हम हार गए, हम पाकिस्तान से लड़े, पाकिस्तान कहता है हम जीते, लेकिन आपको पता है कि हम ही जीते हैं, पाकिस्तान से लड़े, सूखा हो गया, तो ये सारा कहानी हुआ था, तो हमने योजना को रोक दिया।
यहाँ पे आ, सरकार बदल गई थी, यानी कि इंदिरा गांधी जी की जगह पे मोरारजी देसाई के रूप में सरकार लेकर के आए थे जनता पार्टी की, और उन्होंने पुरानी योजना को रोक दिया 1978 में। आप देख रहे हैं कि पांचवी पंचवर्षीय योजना 1978 में रुक रहा है, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना को रुकने के बाद इन्होंने रोलिंग प्लान शुरू किया, लेकिन कुछ बात ऐसा था कि इनकी सरकार चली नहीं और 1980 में इनकी सरकार गिर गई। 1980 में इनकी सरकार क्या हो गई, गिर गई, जिसको बोलते हैं सरकार का गिर जाना। अब अविश्वास प्रस्ताव वगैरह सब कुछ आप जानते हैं और तो आप मुझे समझाएंगे थोड़ा सा, ठीक है, कमेंट में। चलिए, तो 1980 में सरकार क्या हो गई, गिर गई 1980 में, और इलेक्शन हुआ, और इलेक्शन हुआ तो इंदिरा गांधी जी बहुत बड़ी मेजॉरिटी से प्रधानमंत्री बनी, और इसी समय उन्होंने नारा दिया था गरीबी हटाओ, सबसे बड़ा नारा था। तो ध्यान रखिएगा, तो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान जो है ना वो 80 से 85 चली, 80 से क्या 85, 1980 से 85, और फिर से नेहरू मॉडल पे, यानी कि नेहरू के डेवलपमेंट नेहरू सॉरी, और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लेते हैं, क्या पूछ लेते हैं कि नेहरू के डेवलपमेंट मॉडल पे दोबारा कब आए, तो ध्यान रखिएगा 1980 में। तो नेहरू के नेहरू के डेवलपमेंट मॉडल पे यहाँ पे फिर से आ गए, क्योंकि जानते हैं बीच में रोलिंग प्लान जैसी चीजें आई थी जो कि चली नहीं, क्योंकि सरकार ही गिर गई तो कैसे चलती। हाँ, अगर ये सरकार रह जाती तो अपने मन से काम करती, जैसे नरेंद्र मोदी जी की सरकार रह गई तो उन्होंने NITI Aayog को आगे बढ़ा लिया। अगर नरेंद्र मोदी जी की सरकार गिर जाती और कांग्रेस की सरकार फिर से बन जाती तो 100% है जो प्लान उन्होंने हटाया था उसको फिर से शुरू कर देते, ये तय बात था, ठीक है ना, ये तय। और हो सकता है कि आगे तय हो, क्योंकि अगर आगे नरेंद्र मोदी जी की बीजेपी की सरकार नहीं बनती है तो पॉसिबिलिटी है कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई, हालांकि कांग्रेस इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि बहुत मुश्किल लगता है कि वो सत्ता में अपने दम पे आ पाएंगी, वो बहुत बहुत कमज़ोर हो गई हैं, ठीक है। तो अगर आती है तो फिर से नेहरू मॉडल को वो ला सकते हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, क्योंकि जो पॉलिटिकल राइवलरी है ये तो चलते रहता है, इस बात को समझिएगा, ठीक है। चलिए, तो सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान शुरू हुआ, फिर से एक बार नेहरू मॉडल की तरफ हम लोग अग्रसर हुए इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में, और इंदिरा गांधी जी 1980, 1985 और 1984 में इंदिरा गांधी जी की मृत्यु हो जाती है उन्नीस सौ चौरासी में, आपको पता है उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी जी की मृत्यु हो जाती है। और इंदिरा गांधी जी की मृत्यु के बारे में पूरी कहानी आपको मालूम है, तो मैं यहाँ पे टाइम नहीं बताऊंगा। हाँ, सिक्स फाइव ईयर प्लान में जरूर जो है ना छः प्राइवेट बैंकों का नेशनलाइज किया गया 1980 में, और नाबार्ड की स्थापना किया गया उन्नीस सौ बिरासी में। ये दो बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि भैया आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत की बात हो गई थी कि हाँ ठीक है आर्थिक उदारीकरण होना चाहिए। इसकी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आर्थिक उदारीकरण हुआ, क्योंकि आर्थिक उदारीकरण तो हम नरसिम्हा राव जी के सरकार के समय हम देखेंगे, लेकिन एक एक शुरुआत की बात हो सकती है, तो इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान ना देंगे क्योंकि ये कंफ्यूजन क्रिएट कर देगा आपको, और नरसिम्हा राव से आपको इंदिरा गांधी और इंदिरा गांधी जी के बाद राजीव गांधी की तरफ शिफ्ट कर देंगे, क्योंकि आपको पता है कि इंदिरा गांधी जी की मृत्यु के बाद राजीव गांधी भारत के प्रधानमंत्री बन गए थे। ठीक है, चलिए आगे।
हाँ, इस योजना में बुनियादी ढांचे और कृषि पर ध्यान केंद्रित था। जो ऑब्जेक्टिव था वो क्या था? इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और एग्रीकल्चर, है ना, focus on infrastructure and agriculture, इसके ऊपर में फोकस था ये योजना। बस आप दो बातें ध्यान में रखिएगा, सिक्स फाइव ईयर प्लान में इंदिरा गांधी जी फिर से सरकार बना के लाती हैं और छह बैंकों का नेशनलाइजेशन होता है और नाबार्ड का स्थापना उन्नीस सौ बिरासी में होता है। ये दो बातें आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि एग्रीकल्चर पर ध्यान देना है और एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ एक संस्था का निर्माण होता है जो कि एपेक्स बॉडी है, नाबार्ड 1982। ठीक है, छठा छठे पंचवर्षीय योजना के बाद हम लोग पचासी के बाद क्या बात करते हैं, सातवीं। क्योंकि आप जान रहे हैं कि इस समय कोई पॉलिटिकल प्रॉब्लम नहीं आई थी, तो सातवीं पंचवर्षीय योजना बिल्कुल पांच वर्ष तक चली और राजीव गांधी जी की सरकार थी, आपको मालूम है राजीव गांधी जी की सरकार थी। तो सातवीं पंचवर्षीय योजना में बहुत सारी बातें हुई, जैसे आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की स्थापना, आर्थिक उत्पादकता, खाद्यान्न का उत्पादन, रोजगार पैदा करना, ये सारे पॉइंट यहाँ पे इस समय कहा गया। दरअसल क्या है कि सातवीं पंचवर्षीय योजना का जो मूल उद्देश्य है वो क्या है, वो मैं आपको लिख देता हूं, जो कि आप अलग से लिख लीजिएगा, इसमें नहीं लिखा हुआ है। वो ये है कि हर क्षेत्र पे ध्यान दिया गया, हर क्षेत्र पे, हर क्षेत्र पे, हर क्षेत्र का मतलब क्या होता है, चाहे वो एग्रीकल्चर कृषि का क्षेत्र हो, चाहे वो रोजगार का क्षेत्र हो, यानी कि बेरोजगारी के ऊपर बात किया गया, ठीक है, बेरोजगारी समाप्त करने के ऊपर बात किया गया, चाहे वो इकोनॉमी के डेवलपमेंट की बात हो, यानी कि आर्थिक विकास, अर्थव्यवस्था के विकास की बात, सारे क्षेत्रों पे बात किया गया इसमें, ठीक है। तो कृषि, बेरोजगारी, सब कुछ के ऊपर इसमें बात किया गया। ये एक बड़ा समराइज सा बात है जो कि मैं सातवीं पंचवर्षीय योजना के बारे में कह सकता हूं, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही बना है और इस क्वेश्चन का आंसर यही होता है। चार ऑप्शन बनाए थे, पांचवें ऑप्शन में, सॉरी तीन ऑप्शन बनाए थे, चौथे ऑप्शन में इनमें से सभी था, तो इनमें से सभी ही सही होगा आंसर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस योजना में और क्या किया गया वो देखिए, जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी में शुरू किया गया, जवाहर रोजगार योजना, ठीक है, हो गया एक। दूसरा, प्राइवेट सेक्टर को भी प्रायोरिटी दिया गया कि आप नया धंधा खोले, और आप जानते हैं कि इस समय बहुत सारे प्राइवेट कंपनीज अपने देश में आए थे या निकले थे या एस्टेब्लिश हुए थे। स्पीड पोस्ट की स्थापना हुआ 1986 में, स्पीड पोस्ट की। सेबी एनएचबी की एस्टेब्लिशमेंट हुआ। सेबी आप जानते हैं security exchange board of India, जो कि शेयर मार्केट पे क्या करती है, ध्यान रखती है, उसका रेगुलेटरी बॉडी है। और एनएचबी नेशनल हाउसिंग बोर्ड है, नेशनल हाउसिंग बोर्ड है या नेशनल हाउसिंग बैंक है, शायद बैंक है, तो एनएचबी। तो 1988 में सेबी की भी स्थापना होती है, 1988 में एनएचबी नेशनल हाउसिंग बैंक की भी स्थापना होती है। फिर इसी समय जवाहर रोजगार योजना 1989 में भी चलाया जाता है। 1986 में स्पीड पोस्ट की स्थापना होती है, जो स्पीड पोस्ट आज भी आज भी चल रहा है और आ, आ, क्या बोलते हैं, पोस्ट ऑफिस का एक बहुत बेहतर सोर्स है सामान को इधर से उधर पहुंचाने का। तो ये बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ये सारे सातवीं पंचवर्षीय योजनाओं में हुआ था। स्पीड पोस्ट कह लीजिए, एनएचबी कह लीजिए, सेबी कह लीजिए, या प्राइवेट जो कंपनीज है उसकी प्रायोरिटी कह लीजिए, उसको दिया गया प्राथमिकता, ठीक है, प्रायोरिटीज कह लीजिए, जवाहर रोजगार योजना कह लीजिए, ये सब राजीव गांधी जी की सरकार थी। इस समय राजीव गांधी जी की सरकार थी। और आप जानते हैं कि राजीव गांधी जी ही भारत में कंप्यूटराइजेशन के जनक माने जाते हैं, है ना, ऐसा माना जाता है कि ये कंप्यूटराइजेशन के जनक भारत में राजीव गांधी जी हैं। वही सबसे पहले इन चीज़ों को लेकर के आ, आ, बात किए थे, प्लान किए थे और प्लान को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश भी किए थे। और आज जानते हैं डिजिटलाइजेशन का कैसा युग है, ठीक है। तो कुछ कुछ बेहतर पॉइंट है जिसके बारे में बात कर सकते हैं। और चूंकि मैं पढ़ा रहा हूं और एग्जाम के क्वेश्चन के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम पॉलिटिकल बायसनेस से अलग हट करके हम कुछ पॉजिटिव बातें करें तो ज़्यादा अच्छा है। बाकी पॉलिटिकल बायसनेस में अगर हम चले जाए तो फिर बहुत सारे निगेटिव पॉइंट इनकी भी थी, इंदिरा गांधी जी की भी थी, जवाहरलाल नेहरू जी की भी रही होंगी और मोदी जी की भी है। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो ये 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 बात जब मैं करने लगूंगा ना तो फिर राजनीतिक एक एक पूर्वाग्रह से ग्रसित व्यक्ति हो जाऊंगा मैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब एनुअल प्लान की बात करते हैं, यानी कि वार्षिक योजनाओं के बारे में बात करते हैं। 1990 1992 वार्षिक योजना है। देखिए अब यहाँ पे वार्षिक योजना क्यों हुई, क्योंकि फिर से देश की व्यवस्था बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी। राजीव गांधी जी की सरकार गिर गई थी, छोटे छोटे सरकार बन रहे थे, कुछ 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 समय के लिए गवर्नमेंट बन रहे थे, है ना। इसी दौरान जो गवर्नमेंट बनते हैं, जिसमें आपको मैं बता दूं किस किस का गवर्नमेंट बनते हैं, इस समय आपको बनते हैं बीपी सिंह जी का गवर्नमेंट, जो पहली बार रिजर्वेशन की बात करते हैं और ओबीसी रिजर्वेशन की बात करते हैं। विश्वनाथ प्रताप सिंह यूपी के रहने वाले थे, राजा जी, राजा जी उनको कहा जाता था या राजा साहब कहा जाता था, विश्वनाथ प्रताप सिंह। इसी समय चंद्रशेखर का भी सरकार बनते हैं, चंद्रशेखर नाम सुना होगा आप लोगों ने, ठीक है, जो हल्की हल्की दाढ़ी हमेशा रखते थे, चंद्रशेखर जी, है ना, युवा तुर्क कहा जाता था उनके चंद्रशेखर को। क्या कहा जाता था? युवा तुर्क। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है। तो चंद्रशेखर जी इस समय प्रधानमंत्री बने, छोटे छोटे समय के लिए प्रधानमंत्री बने और देश की इकोनॉमी की स्थिति बहुत ज़्यादा खराब हो गई थी, बहुत ज़्यादा। तो क्या हुआ, प्लान को फिर से एक बार रोक लिया गया और दो एनुअल प्लान बना, दो एनुअल प्लान। देखिए देश की इकोनॉमिक स्थिति तो खराब थी, वो किस लिए खराब थी? पॉलिटिकल स्थिति के कारण खराब थी। तो मैंने कहा ना कि अगर निगेटिव बात करूंगा तो मैं एक बायसनेस में चला जाऊंगा। तो निगेटिव चीज़ें कुछ तो चल रही थी उनके समय में, ठीक है, राजीव गांधी जी के समय में, और उसका प्रभाव देखिए कि सरकार शॉर्ट टर्म के लिए बन रहा है, छोटे समय के लिए सरकार बन रहा है, उसको गिरा दिया जा रहा है, गवर्नमेंट बन रहा है, कोई अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे पॉइंट है कि अगर सरकार कुछ ऐसी होगी तो फिर इकोनॉमी भी वैसे ही होगी, क्योंकि राजा जैसा होगा वैसा प्रजा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इकोनॉमी स्थिति भी हमारी बहुत बुरी हो गई थी और इस समय जो है ना हमारे दो वार्षिक योजनाएं चलाई गई, 1990 से इक्यानवे, मैं लिख देता हूँ 90 से इक्यानवे और इक्यानवे से बिरानवे, ठीक है, इक्यानवे से क्या बिरानवे, ध्यान रखिएगा। लेकिन उसके बाद नरसिम्हा राव जी की सरकार बनी, नरसिम्हा राव, ठीक है। और इस समय हमारे वित्त मंत्री थे मनमोहन सिंह, मनमोहन सिंह हमारे वित्त मंत्री थे इस समय, और उनकी सरकार बनी और वो था एट फाइव ईयर प्लान 1992 से 97, एट फाइव ईयर प्लान उन्नीस सौ बिरानवे से उन्नीस सौ संतानवे। और इस समय जो है ना, आ, क्या बोलते हैं, सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव था controlling population growth, poverty reduction, employment generation, strength of infrastructure, बहुत सारी बातें चल रही थी। और ठीक उसी समय आठ वर्षीय पंचवर्षीय योजना में इंडस्ट्री के मॉडर्नाइजेशन की बात शुरू हो गई, इंडस्ट्री के मॉडर्नाइजेशन की बात। और इसी समय नई इकोनॉमिक पॉलिसी भी शुरू हो गई, new new economic NEP, new economic policy शुरू हुई, जिसमें लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन जैसी बातें शुरू हो गई, यानी कि उदारीकरण की बात शुरू हो गई, भूमंडलीकरण की बात शुरू हो गई और निजीकरण की बात शुरू हो गई। लाइसेंसीकरण को कम किया गया, यानी कि जो लाइसेंसी व्यवस्था थी जिसको अफसरशाही कहते हैं या लाल फीताशाही कहते हैं, उसको कम किया गया। लाल फीताशाही का मतलब जानते हैं, चूँकि गवर्नमेंट के जितने भी पेपर्स हैं और कागजात हैं वो जानते हैं कि रेड कलर के एक फाइल में बंद करके उसको बांधा है, तो इसलिए लाल फीताशाही उसको कहा गया। तो लाल फीताशाही को कम किया गया, लाइसेंसीकरण को कम किया गया, अफसरशाही के अफसर के हाथों में हर चीज़ होता था उस पर लगाम लगाया गया। प्राइवेट लोगों को कहा गया कि आप आइए, इंडस्ट्री लगाइए, उद्योग लगाइए, हम इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे, आप उद्योग लगाएंगे तो हमारे देश में रोजगार जनरेट होगा, देश की इकोनॉमी बढ़ेगी। हम उदारीकरण की बात किए, हम विदेशों को, विदेशी संस्थाओं को अपने यहाँ बुलाएं, उनको पैसा लगाने के लिए अपने यहाँ आकर्षित किए। ये सारा काम हमने किया। हमने नहीं, मतलब चूंकि मैं पढ़ा रहा हूँ और भारत का देश का नागरिक हूँ तो मैं हम हम कह रहे हैं, लेकिन आ, क्या बोलते हैं, नरसिम्हा राव जी की सरकार और मनमोहन जी की सरकार ने इसको बताया। तो भारत में आर्थिक उदारीकरण लाने का अगर किसी को श्रेय दिया जाता है तो वित्त मंत्री के रूप में मनमोहन सिंह जी को और प्रधानमंत्री जी के रूप में नरसिम्हा राव जी को दिया जाता है आर्थिक उदारीकरण का एक पूरा पूरा का पूरा बात। तो ये आठवीं पंचवर्षीय योजना में ये सारी चीज़ों को हमको देखने में मिल जाता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। हालांकि ये एनुअल प्लान से ही ये चीज़ें शुरू हो जाती है, लेकिन आठवीं पंचवर्षीय योजना आते आते ये प्रमुखता से हम इसके ऊपर काम करना शुरू कर देते हैं। और जो हमारी इकोनॉमिक स्थिति बिल्कुल बुरी तरीके से डगमगा गई थी उसको पटरी पर लाने का काम करते हैं, उसको फिर से एक बार ऊपर लाने का काम करते हैं और देश आगे बढ़ते चले जाता है और बढ़ते ही चला गया। और आज तक आप देख रहे हैं कि हम बढ़ते हुए चले आ रहे हैं। बीच में झटके थोड़े बहुत लगते हैं, लेकिन उससे उभर करके हम तेज़ी से निकल ही रहे हैं लगातार। तो ये कहीं ना कहीं मनमोहन सिंह जी का एक बिल्कुल बनाया हुआ या नरसिम्हा राव जी का बनाया हुआ एक पूरा का पूरा हमारा थोड़ा सा बेस था उदारीकरण को लेकर के, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। चलिए नाइन्थ फाइव ईयर प्लान की बात करते हैं, नौवीं पंचवर्षीय योजना।
जब नौवीं पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो यहाँ पे इस समय हमारे देश में उन्नीस सौ संतानवे से 2002 और इस समय फिर से छोटे-छोटे सरकार बनते हैं। गुजराल की सरकार बनती है प्रधानमंत्री के रूप में, देवेगौड़ा की सरकार बनती है प्रधानमंत्री के रूप में, और अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार बनती है, छोटी सरकार प्रधानमंत्री के रूप में। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी जी की एक लंबी सरकार भी बनती है, तेरह दिन और तेरह महीना के बाद चार साल के लिए सरकार बनती है, साढ़े चार साल के लिए अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार, मतलब लगभग वो पूरा टर्म पूरा कर लिए थे अपना पाँच साल का। तो टर्म पूरा होने से कुछ दिन पहले ही चुनाव करवा लिए थे, तो उसमें उनकी हार हुई थी, जिसमें आप जानते हैं मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने थे। तो ध्यान रखिएगा, तो नौवीं पंचवर्षीय योजना का जो पूरा कार्यकाल है इसमें अटल बिहारी वाजपेयी को योगदान में हम रखे हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जी को यहाँ पे योगदान में हम रखेंगे नौवीं पंचवर्षीय योजना में, जिसमें हम देखेंगे growth with social justice and equity, यानी कि सामाजिक न्याय और समानता के साथ विकास, इसकी बात किया है। ये सारा तो सिर्फ बात करने की बातें हैं। पॉइंट यहाँ पर क्या है, ग्रामीण विकास को प्राथमिकता, और सबसे बड़ी बात कि मैंने आपको कहा था कि ऑपरेशन शक्ति के रूप में उन्नीस सौ अंठानवे में परमाणु परीक्षण किया गया, और इस समय हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी और महान वैज्ञानिक हमारे जो कि अभी इस दुनिया में नहीं है, अब्दुल कलाम जी, ठीक है, इन दोनों के प्रयासों से और भी बहुत सारे लोग उसमें शामिल थे। इनके प्रयासों से हमारे देश में एक बार फिर से परमाणु परीक्षण होता है, और उस परमाणु परीक्षण में फिर से एक बार हमारे पर बहुत सारे इम्पोज लगा दिया जाता है, आर्थिक प्रतिबंध अमेरिका के द्वारा लगाया जाता है। लेकिन हम कहाँ उससे झुकने वाले हैं, हम कहाँ उससे मानने वाले हैं, हम तो प्रगति के राह पर आगे बढ़ गए हैं। और आप जानते हैं कि आज अमेरिका भी हमको किस तरीके से हाथों हाथ लेती है हमारी बातों को। खैर चलिए, तो नौवीं पंचवर्षीय योजना में सबसे इंपॉर्टेंट है 1997 से 2002 अटल बिहारी वाजपेयी जी, इसमें हम ज़्यादा योगदान देंगे, और परमाणु परीक्षण हो गया। उसके बाद आप देख रहे हैं कि सामाजिक न्याय और समानता के साथ विकास की बात किया गया, रोजगार पैदा करने, गरीबी उन्मूलन की दृष्टि से कृषि और ग्रामीण विकास के ऊपर प्राथमिकता दिया गया, और खाद्य पोषण सुरक्षा को सुनिश्चित करना। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना में यही सिर्फ बात करने वाली बातें हैं, इसमें बहुत बड़ी बहुत सारी बातें नहीं है। जो एग्जाम का क्वेश्चन जहां बन रहा है वहां पे मैं आपको बता रहा हूं, जैसे रोलिंग प्लान एग्जाम का क्वेश्चन बनाएगा, प्लान हॉलीडे एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा, पांचवी पंचवर्षीय योजना जिसमें गरीबी उन्मूलन की बात की गई थी वो आपको एग्जाम का क्वेश्चन बनाया, पहली और दूसरी पंचवर्षीय योजना तो पता नहीं कितने बार एग्जाम का क्वेश्चन बना है। तो ये कुछ एग्जाम के क्वेश्चन है। इसके बाद एग्जाम के क्वेश्चन आपके बहुत कम दिखेंगे, लेकिन हाँ कुछ कहानियां जो कि चलते रहेगा तो हम आपको बताते रहेंगे। चलिए, 2004 में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार गिर जाती है। अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार 2004 में गिर जाती है और एक नई सरकार के रूप में मनमोहन सिंह भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं, मनमोहन सिंह, जो कि 2014 तक रहते हैं। ठीक है, तो मनमोहन सिंह 2004 में भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं। और अगले इस समय जो प्लान बना था, हालांकि ये प्लान अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय ही बना था, तो ये प्लान क्या था कि पाँच वर्षों में पाँच मिलियन रोजगार सृजित करेंगे, 2007 तक साक्षरता और मजदूरी जेंडर गैप को कम के 50% तक ले आएंगे, गरीबी में पाँच प्रतिशत तक की कमी लाएंगी, बीस सूत्री कार्यक्रम लिखा गया और यहाँ पे कार्य के लिए काम के बदले अनाज योजना को शुरू किया गया, काम के बदले अनाज। तो ये दसवीं पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में बात थी जो हम आपको बताएं। यहाँ पे प्रधानमंत्री के रूप में मनमोहन सिंह प्रमुखता से देखते हैं, चार से लेकर सात तक, दो हज़ार चार तक अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, तो दसवीं पंचवर्षीय योजना में क्या है, पचास मिलियन रोजगार देना है, साक्षरता और मजदूरी दर की बात करना है, क्या यानी कि साक्षरता को बढ़ाना है, मजदूरी दर के बारे में बात करना है, और जो जेंडर गैप है यानी कि जो महिला और पुरुष के बीच में गैप है उसको कम करना है, ये बात था। आ, गरीबी के आ, के दर को पाँच प्रतिशत तक कम करना है, बीस सूत्री कार्यक्रम की बात की गई दसवीं पंचवर्षीय, यही क्वेश्चन पूछेगा, अगर पूछेगा तो यही कि बीस सूत्री कार्यक्रम किस कौन से पंचवर्षीय योजना में आया, तो दसवीं पंचवर्षीय योजना में बीस सूत्री कार्यक्रम आया। दो हज़ार सात की बात कर रहे हैं और दो हज़ार सात से अब हम आगे बढ़ेंगे, सात और पाँच बारह, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, और इस समय भी हमारे देश के प्रधानमंत्री के रूप में मनमोहन सिंह काम कर रहे हैं पूरा पूरा। और इस समय जीडीपी जो है ना आठ से दस प्रतिशत, और आप जानते हैं कि भारत में सबसे ज़्यादा तेजी से जीडीपी इसी समय बढ़ी थी, सबसे तेजी से जीडीपी इसी समय ग्रोथ हुआ था ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। और ये बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पूरी दुनिया जब दो हज़ार सात आठ में आठ में एक मंदी में चपेट में था, हमारा देश ग्रोथ कर रहा था, और ग्रोथ नहीं सात आठ नौ परसेंट तक ग्रोथ किया था, नाइन पॉइंट थ्री या फाइव तक गया था, जो मुझे अच्छे तरीके से याद है। तो ये बहुत बड़ी बात थी, ये बहुत बड़ी बात थी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, ठीक है ना। चलिए, तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में ग्रोथ रेट हमारा बहुत तेजी से रहा, ठीक है। और इस ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का जो ऑब्जेक्टिव था, जो क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे ऑब्जेक्टिव, जो एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है वो क्या है, faster and more inclusive growth, Hindi में बोलते हैं तेज और अधिक समावेशी विकास। इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। दो बातें मैंने बताई, पहला तेज और अधिक समावेशी विकास, और दूसरा जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो हमारा नौ परसेंट तक चला गया था इस योजना में, और ये सच बात है, ठीक है ना। चलिए चलिए इस समय क्या क्या शुरू हुआ उसके बारे में बात करते हैं। राजीव आरोग्य श्री हेल्थ स्कीम को शुरू किया गया, ठीक है। उसके बाद फॉरेस्ट के एरिया में भी बढ़ोतरी हुई पाँच परसेंट तक, और एजुकेट एम्प्लॉयमेंट पाँच परसेंट नीचे रखने की एक योजना बनाई गई कि जो पढ़े लिखे शिक्षित बेरोजगारी जिसको बोलते हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं उसके जो बेरोजगारी है उसको पाँच प्रतिशत तक कम करना। तो ये कितना सफल हुआ इस पर तो हम बात नहीं करेंगे, लेकिन इसके जो ये वाला पॉइंट है इस पर सफलता रहा, यानी जीडीपी ग्रोथ में जरूर ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना सफल रहा, और इसका ऑब्जेक्टिव एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। सात से बारह, और बारह के बाद आप जानते हैं कि फिर से एक पंचवर्षीय योजना शुरू हुई बारह से सत्रह, लेकिन बीच में ही मनमोहन सिंह जी की सरकार गिर जाती है और यहाँ पे आते हैं मोदी जी की सरकार। आपको पता है बहुत बड़े मेजॉरिटी से नरेंद्र भाई मोदी दो हज़ार चौदह में गवर्नमेंट लेकर के आते हैं और दो हज़ार चौबीस तक वो रहेंगे, ये बात आपको पता है, क्योंकि दूसरी कार्यकाल में भी उनके पास मेजॉरिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो एग्जाम का क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बने हैं, वह faster sustainable and more inclusive growth, Hindi में तेज, सतत और अधिक समावेशी विकास, faster sustainable and more inclusive growth, ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में। और उसके बाद तो और बहुत सारी बातें हैं कि एम था कि फोर परसेंट ग्रोथ को एग्रीकल्चर में, पॉवर्टी को 10 परसेंट तक कम करना, एग्रीकल्चर का 4 प्रतिशत ग्रोथ बढ़ाना है, गरीबी को 10 प्रतिशत तक कम करना है। इस योजना का प्लान था, एम था, कितना सफल हुआ उसके ऊपर बात नहीं करेंगे, बस एम बताता हूँ। Health, education, skill development, environment, natural resource, infrastructure वगैरह आदि के बारे में बहुत सारी बातें की गई इस योजना में। लेकिन इस योजना का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका मोटो, इसका ऑब्जेक्टिव, और ऑब्जेक्टिव था faster, sustainable and more inclusive growth, बारहवीं पंचवर्षीय योजना। और आपको मालूम है कि बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2017 तक चली और इसके बाद ये अंतिम पंचवर्षीय योजना है। तो ये क्या है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दूसरे कलर से, ये लास्ट पंचवर्षीय योजना है, last last five year last five year plan है ये, लास्ट फाइव ईयर प्लान। क्योंकि इसके बाद क्या शुरू हो जाता है, तो इसके बाद शुरू हो जाता है हमारा NITI Aayog. और ये लास्ट फाइव ईयर प्लान कब तक चला, 2017 तक। नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई और 2015 में उन्होंने NITI Aayog बनाने की फैसला किया, NITI Aayog को बनाया और 2017 के बाद NITI Aayog काम करना शुरू कर दिया, जो आज तक काम कर रही है, ठीक है ना। तो अंतिम पंचवर्षीय योजना था बारहवीं पंचवर्षीय योजना, और यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है अंतिम पंचवर्षीय योजना से, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए, ये एग्रीकल्चर का कुछ बोर्ड है, इसके ऊपर बाद में बात करेंगे, पहले हम बात करते हैं NITI Aayog का। तो अब मैंने कहा कि वह अंतिम पंचवर्षीय योजना था, उसके बाद NITI Aayog शुरू हो गया। तो NITI Aayog, इसका पूरा नाम एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है जब बना था, अभी भी पूछ सकते हैं, National Institution for Transforming India. ध्यान रखिएगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आपको, क्योंकि दिक्कत होगा तो गलत हो जाएगा, क्योंकि ऑप्शन ऐसा उल्टा उल्टा National Institution for Transform India ऐसे कर, या नेशनल न दे करके नेशन, नेशनल दे के नेशन कर देगा, ट्रांसफॉर्म इंस्टीट्यूशन न दे करके कुछ और दे दे, तो ये ऑप्शन ऐसे करके गलती बनाएगा। तो National Institution for Transforming India NITI Aayog का पूरा नाम है। 1 जनवरी 2015 को ये बना है और इसका स्लोगन है फ्रॉम प्लानिंग टू नीति, यानी कि अब हम प्लान बना रहे थे, अब हम क्या बनाएंगे, नीति बनाएंगे। ये कुछ नहीं है, हिंदी से इंग्लिश है और कुछ नहीं है। इस मामले में, NITI Aayog के मामले में तो मैं भी बहुत डिसअपॉइंट हूँ नरेंद्र मोदी जी से। देखिए, नरेंद्र मोदी जी जब भारत में प्रधानमंत्री बन के आए तो बहुत सारे आ, आ, क्या बोलते हैं, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आया, बहुत सारे पॉजिटिव माइंडसेट जनता में बना भी, उन्होंने वोट भी दिया। उस पॉजिटिव माइंडसेट जो है ना, आप वोट में भी दिख जाता है। और उस बहुत सारे अच्छे काम भी किए, ऐसा नहीं है बहुत सारा अच्छा काम किया। उनके काम की लिस्ट है, जैसे सफाई को लेकर के उतनी बात नहीं होती थी। मैं दिल्ली में था, दिल्ली में रहा हूँ काफ़ी सालों तक, तो दिल्ली जो दिल्ली का जो पूरा प्लेटफॉर्म वगैरह था बहुत गंदा रहता था, खास करके पुरानी दिल्ली। अब आप चले जाइए तो पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन तो ऐसा लगता है कि एकदम बिल्कुल नया जैसा लगता है। तो सफाई वगैरह को लेकर के बहुत सारा काम हुआ और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे काम हुए। बैंक में अकाउंट्स खुले, गरीबों का अकाउंट जो कि बिल्कुल वंचित थे, तो ये काम बहुत अच्छा हुआ। और बहुत, अब मैं लिस्ट गिनाऊंगा तो बहुत अच्छे अच्छे काम हैं नरेंद्र मोदी जी के, बहुत बेहतर काम है। डिजिटलाइजेशन में बहुत सारा योगदान दिया। कभी हम सोचे नहीं थे कि फ़ोन से इतना सारा काम करेंगे जितना कि अब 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 मेरे पैकेट में पैसा होता नहीं है। मैं कभी कभी घबरा जाता हूँ अगर कोई मेरे से दस रुपया मांग जाता है, क्योंकि मेरे पास होते ही नहीं है। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि कुछ अच्छे काम उनके हैं, लेकिन कुछ ऐसे जगह है जहाँ पे निराश होना पड़ा है देश को और हमारे जैसे लोगों को भी। वो ये है कि ये NITI Aayog मेरे को समझ में अभी तक नहीं आया, तो हो सकता है कि मेरी समझ उतनी नहीं हो कि NITI Aayog को हम ना समझ पाएँ, लेकिन हाँ ठीक है, अगर पॉजिटिवली ये काम कर रहे हैं और देश इससे डेवलप हो रहा है तो फिर सही है, फिर अच्छा है, क्योंकि अल्टीमेटली हमारा एम होना चाहिए development of country, nothing else. ठीक है, अगर देश डेवलप होगा, हम आप डेवलप होंगे तो फिर बेहतर रहेगा, प्रधानमंत्री कोई भी रहे, कोई भी प्रधानमंत्री हमारे लिए रहे। ठीक है, चलिए slogan from planning to NITI, structure of NITI Aayog. NITI Aayog के अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो चेयरमैन है prime minister of India, automatic prime minister of India है चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन है डॉक्टर राजीव कुमार। ठीक है, गवर्निंग काउंसिल में चीफ मिनिस्टर्स हैं सभी स्टेट के और लेफ्टिनेंट गवर्नर है यूनियन टेरिटरी के। ये क्वेश्चन एग्जाम में ही पूछ लिया था कि गवर्निंग काउंसिल में कौन कौन आते हैं। ठीक है, सीईओ है अमिताभ कांत, आप जानते हैं ये क्वेश्चन कितने बार पूछा है। वाइस चेयरपर्सन को लेकर के भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे हैं। और इसके कॉन्सेप्ट में एक जो पहली बार भारत में फेडरलिज्म शब्द का कोई प्रयोग किया है भारत के आज़ादी से लेकर के आज तक, तो नरेंद्र मोदी जी के NITI Aayog का पॉइंट, जो कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात करते हैं। और ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म क्या है? सहकारी संघवाद। सहकारी संघवाद, सहकारी संघवाद का मतलब ये है, और इसमें ये कहना चाहते हैं कि जितने भी लोग हैं अपने देश में इंस्टीट्यूशनल लेवल पे, और जो हमारा स्टेट्स हैं जितने भी है, चाहे वो हमारे सरकार का स्टेट हो यानी बीजेपी गवर्नमेंट हो या नॉन बीजेपी गवर्नमेंट हो, यहाँ पे पार्टी की बात ही नहीं की गई, तो जितने भी गवर्नमेंट है सब सामूहिक रूप से, सामूहिक रूप से, ठीक है, सारे गवर्नमेंट सामूहिक रूप से क्या करेंगे, सजेशंस देंगे, यानी कि और प्लान बनाएंगे, प्लान सजेशंस प्लस प्लान, ठीक है, सजेशंस प्लस प्लान, सबका सजेशन होगा और सब प्लान बनाएंगे, और सबके प्रयासों से, ध्यान रखिएगा, सबके प्रयासों से देश का डेवलपमेंट होगा। इसी को सहकारी संघवाद कहा गया। इसी को क्या कहा गया? सहकारी संघवाद, कि जहां पे सबके सबसे प्लान मांगा, सबसे सजेशन मांगा जाएगा, उस सजेशन के आधार पे प्लान बनाया जाएगा। प्लान बनाने में भी सबकी योगदान होगी। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से गवर्निंग काउंसिल में चीफ मिनिस्टर्स को रखा जा रहा है। चीफ मिनिस्टर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जरूरी थोड़ी है कि वो एक पार्टी विशेष का हो, वो तो किसी राज्य का चीफ मिनिस्टर है, तो चीफ मिनिस्टर्स को बुलाया जाएगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर जो यूनियन टेरिटरी उसके लेफ्टिनेंट गवर्नर को बुलाया जाएगा और इन सबको यहाँ पे शामिल करके प्लान लेकर के सजेशंस लेकर के एक पूरा का पूरा इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा और उसके आधार पे देश का विकास होगा, जिसमें सामूहिक रूप से देश के विकास की बात की गई। इसी को कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का एक संज्ञा दिया गया और पहली बार भारत के किसी डॉक्यूमेंट में फेडरलिज्म शब्द शब्द जैसे नजर आए, क्योंकि आपको पता है कि हमारा देश फेडरल कंट्री नहीं है बल्कि यूनियन है, ये बात आपको मालूम है। तो ये NITI Aayog के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो कि मैंने आपको बताया। तो ध्यान रखिएगा, इनके पूरा नाम, इनका स्लोगन कब बना है, चेयरपर्सन तो अब प्राइम मिनिस्टर ही हो जाएंगे, वाइस चेयरपर्सन कौन है, राजीव कुमार, गवर्निंग काउंसिल में कौन आता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आया, सीईओ एग्जाम में आया है। और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया, तो हो सकता है कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म क्या है। तो बस ये लीजिए कि सबका सहयोग है ना, इसी को कोऑपरेटिव बोलते हैं और सबके सहयोग से प्लान बना करके देश का विकास कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है। सिंपल तरीके से अगर आप समझने की कोशिश किए करें तो ठीक है, एक सिंपल पॉइंट। तो ये NITI Aayog के बारे में मैंने छोटी सी बात की। अब NITI Aayog का अगर काम देखेंगे तो उनके बहुत सारे काम हैं, स्किल को लेकर के काम है, बहुत सारे प्लान जो वगैरह दिख रहा है आपको, नए सरकार की जो प्लानिंग दिख रहा है वो सब NITI Aayog बनाते हैं, उसी के आधार पर डेवलप होता है और हो भी रहा है। और बहुत सारे काम किया है इस सरकार ने, ठीक है। सबसे बड़ी बात तो ये हो गई है इस सरकार की कि इस सरकार ने आ, क्या बोलते हैं, कोई जैसे घोटाले जैसे शब्द नज़र नहीं आए हैं, या फिर कोई आ, जो होता है ना कि इल प्रैक्टिस जो होता है ना, जो देश की इकोनॉमी को नीचे ले जाने का काम करे, उसमें आ, नहीं दिखाई दिया है। एक दो चीज़ें हैं जो कि सब बात करते हैं, जैसे नोटबंदी की बात करते हैं, जीएसटी की बात करते हैं, तो नोटबंदी जीएसटी का पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी मिला है, ऐसा बात नहीं है। और जीएसटी आप जानते हैं कैलकुलेशन कितना ज़्यादा हो गया है। जो नई वाली इकोनॉमिक सर्वे एग्जाम का क्वेश्चन बताता हूँ, जो नई वाली इकोनॉमिक सर्वे है उसमें जीएसटी से जो क्या बोलते हैं इनकम है वो सबसे ज़्यादा है। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा कि भारत में सबसे ज़्यादा इनकम, भारत सरकार को सबसे ज़्यादा इनकम किससे होता है, तो पहले आंसर होता था कोऑपरेटिव सॉरी कॉर्पोरेशन जो निगम कर होता था उसका कॉरपोरेशन टैक्स से, लेकिन अब होगा जीएसटी, ठीक है ना। चलिए तो अब इसको हम यहाँ पे रोकते हैं। आप एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, एग्जाम का क्वेश्चन एकदम सॉल्व होगा। और thank you, thank you very much. अगली बार हम नए टॉपिक के साथ आपका बात करेंगे। धन्यवाद।